सो, जैसे कि आप लोगों ने लास्ट एपिसोड के अंदर देख लिया था कि जो ह्यूमंस थे वो फाइनली ये वॉर जीत चुके थे और ये वॉर जीतने के बाद जितने भी बचे हुए रेसेस होते हैं जो कि फ्रीडम अलायंस और बाकी के northern territory alliance space base alliance ये सब लोग एक ट्रीटी साइन करते हैं कि इनको पता था फ्यूचर के अंदर डेफिनेटली जो ह्यूमंस है वो अभी काफ़ी ज़्यादा ग्रो करने वाले हैं। तो अगर फ्यूचर के अंदर ह्यूमंस अगर इनमें से किसी भी रेस के साथ बदला लेने के लिए आते हैं तो डेफिनेटली ये लोग एक दूसरे की हेल्प करेंगे। एट the end इस वॉर के अंदर जो यूनाइटेड फोर्स होती है वो नहीं जीतती और ना ही जो ह्यूमन टीम होती है वो हारती है। सो ये जो वॉर है इसका अंत कुछ इसी तरीके से होता है। इसी के साथ साथ हम लोग को ये भी देखने के लिए मिला था जो यूएमबो था वो ऑलरेडी मर चुका था और जो यूमामो स्टार था वो भी पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय हो चुका था। सो सेंस जो बबीता थी, जो बाबा था ऑलरेडी एक अनडाइंग वॉरियर बन चुकी थी तो उसने यूमाओ स्टार को वापस से रिबिल्ड कर दिया और इसी के साथ साथ वो उन सारे पावर एरियाज़ को भी ऑक्यूपाई कर लेती है जो कि यूएमबो से पहले बिलोंग किया करते थे, एक्सेप्ट वो एरिया जो अर्थ के अंदर है फ़िलहाल, मतलब अर्थ के आसपास का एरिया, क्योंकि वो एरिया लो फैंग के थ्रू बिलोंग करता था। और अर्थ के अंदर काफ़ी सारे वॉरियर्स को ट्रेन किया जाता था और ये जो वॉरियर्स होते थे उनको काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्टली ट्रेन किया जाता था। तो इनमें से जो मोस्ट लॉयल वॉरियर्स होते थे जो कि युमाओ स्टार के लिए होते थे उन लोगों को कैंडिडेट चूज़ किया जाता था। वही जब लो फैंग युमाओ प्लेनेट के अंदर वापस से आता है तो उसे देखने के लिए मिलता है वहाँ पे काफ़ी सारे अलग अलग लाइफ फॉर्म के जो बच्चे होते हैं वो आपस में खेल रहे होते हैं। इन लोगों को देखने के बाद लो फैंग को एक अलग से सेटिस्फेक्शन मिलता है। लो फैंग मन ही मन सोचता है क्या यू एम्बो प्लेनेट पहले कुछ इस तरीके से था, सच्ची में बाबा ने काफ़ी ज़्यादा मेहनत किया इसे रिबिल्ड करने के लिए। लो फैंग कुछ टाइम तक इस प्लेनेट के अंदर घूमता है और कुछ टाइम बाद घूमने के बाद फाइनली वो ब्लैक कैसल के पास चले जाता है और वहाँ पे जाने के बाद वो बाबाता का नाम ज़ोर से पुकारता है। तभी हम लोगों को बाबाता देखने के लिए मिलती है जिसके सर के ऊपर दो एंटीना था और वो अभी भी बच्चे जैसी ही दिखती थी, लेकिन स्टिल वो काफ़ी ज़्यादा क्यूट थी। एकदम से जैसी उसकी एंटीना हिलते है और उसे लो फैंग की आवाज़ आती है वो अपने थ्रोन से गायब हो जाती है। टाइम के अंदर हम लोग को देखने के लिए मिलता है जो बाबाता होती है वो लो फैंग तक पहुंच जाती है और लो फैंग को मास्टर कह के पुकारती है। वही लो फैंग उसे देखते हुए कहता है कि तुम अभी काफ़ी अच्छी लग रही हो और इसके साथ साथ लगता है कि तुम काफ़ी ज़्यादा हार्ड प्रैक्टिस कर रही हो क्योंकि तुम अभी टेलीपोर्टेशन का इस्तेमाल कर सकती हो। बाबाता कहती है कि मास्टर ये सब आप ही के कारण है, आपने जो भी रिसोर्सेज मुझे प्रोवाइड किए और जो भी मुझे पाथ सजेस्ट किया उसी के कारण मैं आज जो भी हूँ वो सब आप ही के कारण हूँ। और साथ ही साथ बाबाता ये भी कहती है कि जो रिसोर्स आपने प्रोवाइड किया है उससे तो कोई अनपढ़ गधा भी काफ़ी ज़्यादा टैलेंटेड बन सकता है, तो मेरी जैसी एक जीनियस एआई मैं ऐसे कैसे पीछे रह जाती। बाबाता थी उसे ज़्यादा प्राइमल चाओ सिटी के बारे में या फिर आउटर यूनिवर्स के बारे में ज़्यादा कुछ पता नहीं था कि आउटर यूनिवर्स के अंदर क्या क्या हो रहा है। उसने बस छोटी मोटी चीज़ें सुनी थी, लेकिन वो ज़्यादातर इन सारी चीज़ों में दखल अंदाज़ी नहीं करती थी क्योंकि उसको एट the end लो फैंग की पावर्स का अंदाज़ा था और लो फैंग के ऊपर पूरा भरोसा भी था। लो फैंग बाबाता की तरफ देखता है और उसे कहता है कि चलो मेरे साथ चलो, हमें युआमो स्टार के आउटर स्पेस के अंदर जाना है। बाबाता उससे पूछती है कि क्यों, तभी लू फैंग उसे कहता है कि मैं मास्टर यू आम्बो को वापस से रिक्वेरेट करना चाहता हूँ। बाबा पूरी तरीके से शॉक हो जाती है, उसके इमोशंस वो कंट्रोल नहीं कर पा रही थी और वो काफ़ी टाइम तक शॉक के अंदर ही खड़ी रह जाती है। जब लू फैंग बाबाता को इस तरीके से देखता है तो वो समझ सकता था बाबाता भले ही लू फैंग के काफ़ी ज़्यादा क्लोज थी, लेकिन लू फैंग से भी ज़्यादा क्लोज वो युआम्बो से थी। उसके साथ उसने काउंटलेस एरा बिताए थे। काफ़ी टाइम तक एक लंबे शौक के अंदर रहने के बाद जो बाबाता होती है वो फाइनली नॉर्मलाइज होती है और वो लू फैंग की तरफ देखती है और स्माइल करते हुए कहती है चलिए मास्टर। और इसी के साथ बाबाता और लू फैंग वहाँ से डिसअपियर हो जाता है और इसी के बाद वो एक एम्प्टी स्पेस के अंदर हम लोगों को देखने के लिए मिले थे। इसी के बाद लू फैंग बाबाता की तरफ देखता है और उसे स्माइल करते हुए देखता है और फिर उसे कहता है कि मेरे तरफ ध्यान से देखो कि मैं किस तरीके से मास्टर को रिकरेट करता हूँ। इसी के साथ हम लोग को देखने के लिए मिलता है लू फैंग अपना हाथ उठाता है और उसके एक हॉट हॉट के साथ ही हम लोग को देखने के लिए मिलता है जो आसपास का स्पेस होता है उसके अंदर एक स्लाइस क्रिएट हो जाता है और इस स्लाइस के अंदर हम लोग को देखने के लिए मिल सकता था कि एक स्क्रीन अपीयर हो जाता है जिसके अंदर पूरा का पूरा जो टाइम है वो रिवर्स के अंदर जा रहा था। हमें वो सारी चीज़ें नज़र आ रही थी जो कि युआम्बो स्टार के अंदर हुई थी, किस तरीके से उसके ऊपर अटैक हुआ था, किस तरीके से वो डिस्ट्रॉय हुआ था, ये सारी चीज़ें Luo Feng space and time को कंट्रोल करके देख सकता था। वही लू फैंग को उस स्क्रीन के अंदर एक ट्रायंगुलर स्पेसशिप देखने के लिए मिलती है जो कि युआमो स्पेसशिप थी और साथ ही साथ इसके अंदर और भी काफ़ी सारे बीइंग्स होते हैं। तभी बाबा कहती है कि हाँ यही यही है। तभी लू फैंग स्माइल करता है और जब वो क्लोज अपीयरेंस देखता है तो उसे उस स्पेसशिप के अंदर काफ़ी लोग देखने के लिए मिलता है। उसके अंदर वूजा और वूजिया भी थी और और भी काफ़ी सारे अलग अलग लोग जो कि युआम्बो मास्टर के पहले डिसाइपल रहा करते थे। लू फैंग टाइम को फ्रीज करता है और टाइम को फ्रीज करने के बाद युआमो स्पेस के अंदर से युआम्बो और साथ ही साथ उसके जो नाइन सोल स्लेव्स थे उन सब लोगों को वापस से बाहर निकाल लेता है, स्पेस टाइम को रिकोरेट करते हैं और साथ ही साथ युआम्बो प्लेनेट शिप होती है उसे भी वो बाहर निकाल लेता है। ऑफकोर्स इन सारी चीज़ों को बाहर निकालने के लिए लू फैंग को एक तगड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी, लेकिन जो लू फैंग था वो अभी काफ़ी ज़्यादा पावरफुल बन चुका था और इसके सामने ये जो कि भी उसको पनिशमेंट मिलती है यूनिवर्स की तरफ से वो कुछ भी नहीं थी। तभी कुछ ही टाइम के बाद ये सारी चीज़ें पहले की तरह नॉर्मल हो जाती है। हम लोगों को इस वक्त लू फैंग बाबा था और उनके सामने एक स्पेसशिप देखने के लिए मिल सकता था जिसका दरवाज़ा खुलता और इसके अंदर से हमें काफ़ी सारे बीइंग्स देखने के लिए मिल सकते थे। वहीं पे एक बीइंग होता है जो बाहर आता है, वो लू फैंग को देखता है और उसी के बाद एक छोटे से बच्चे को देखता है जो कि लू फैंग के साइड में खड़ा था। वो और कोई नहीं, वो बबाता थी। बबीता को देखने के बाद वो बस बाबाता चिल्लाता है और तभी जो बाबाता होती है उसकी आंखों में आंसू आ जाता है और बाबाता दौड़ते हुए जाती है और कहती है बिग ब्रदर। जो बाबाता और युआम्बो होता है वो एक दूसरे को टाइटली हग कर देता है। जो बाबाता के लिए जो युआम्बो था वो बड़े भाई पापा या फिर जो आप समझ सकते हो उनकी पूरी की पूरी फैमिली वो युआम्बो को मानती थी। एंड जिस तरीके से बाबा के इमोशंस बाहर आ रहे थे उस तरीके से लू फैंग देख के बता सकता था कि बाबा था युआम्बो से कितनी ज़्यादा क्लोज थी। कुछ ही टाइम के बाद आसपास का वातावरण थोड़ा सा नॉर्मलाइज होता है। युआम्बो और उसके नाइन स्लेव्स वो लोग सोचते हैं कि अभी भी उनके दिमाग के अंदर उनकी पास्ट मेमोरीज थी तो उनको याद था कि वो ऑलरेडी मर चुके हैं करके, तो अभी वो वापस से ज़िंदा कैसे हो सकता है? क्या किसी ने स्पेस और टाइम को रिवर्स करके उन लोगों को ज़िंदा किया है? लेकिन ये कैसे कोई कर सकता है? ये तो बस एक यूनिवर्स मास्टर कर सकता है करके। साथ ही साथ वो बाबा था को देखते हुए ये भी बता सकते थे जो बाबा था वो ऑलरेडी एक अनडाइंग वॉरियर बन चुकी है क्योंकि वो टेलीपोर्टेशन का इस्तेमाल कर सकती है। बबीता हाँ के अंदर मुंडी हिलाती और कहती है कि आप रिकरेट हो गए हो मेरे मास्टर के कारण, मिल्की वे हॉडे लीडर लू फैंग, और मैं अभी अनडाइंग एम्परर हूँ और मैं टेलीपोर्ट भी कर सकती हूँ और ये भी बस इन्हीं के कारण। हम वो और वो जो नाइन सोल स्लेव्स होते हैं वो सब लू फैंग की तरफ देखने लग जाते हैं। इनफैक्ट उन्होंने मिल्की वे नाम सुना था क्योंकि उनको पता था मिल्की वे तो अर्थ के आसपास ही आता है करके, तो वो अर्थ के इसके अंदर है। लेकिन हॉडे लीडर का मतलब समझते हुए समझ चुके थे कि ये जो मिल्की वे हॉडे लीडर है ज़रूर उसका कोई ना कोई कनेक्शन काफ़ी तगड़ा वाला है अर्थ के साथ या फिर ये अर्थ से है। लेकिन उन लोगों को भरोसा नहीं हो रहा था क्योंकि जो युआम्बो था वो बस एक अनडाइंग फाइटर था और उसको भरोसा नहीं हो रहा था कि एक यूनिवर्स मास्टर ने उसे रिकरेट किया है। बाबा था जो कि एक टाइम में एक नॉर्मल सी एआई थी वो अभी एक अनडाइंग एआई बन चुकी है। इवन थॉट अभी बाबा था युआम्बो और बाकी सब लोगों से भी स्ट्रांग बन चुकी है। तभी युआम्बो पूछता है कि हमें मरे हुए कितना टाइम हो चुका है, कितने मिलियंस एरा या फिर कितना टाइम, और ये मिल्की वे हॉडी लीडर कौन है करके। बाबा था उनको ब्रीफ के अंदर बताती कि मिल्की वे हॉडी leader one of the strongest being है ह्यूमन रेस के अंदर से, और वो सुपर बीइंग्स के अंदर भी कैलकुलेट किया जाता है पूरे के पूरे वास्ट ओरिजिनल यूनिवर्स के अंदर। जब युआम्बो मास्टर इन सब लोगों से ये सारी बातें सुनता है तो वो काफ़ी ज़्यादा शॉक होता है। इवन थॉट उसको लू फैंग को देखने के बाद काफ़ी ज़्यादा डर लग रहा था क्योंकि आफ्टर ऑल एक ग्रेट बीइंग जो कि स्पेस एंड टाइम को रिवर्स करके इन लोगों को ज़िंदा कर सकता है वो लिटरली कितना ज़्यादा पावरफुल है, उनके सामने ये लोग कुछ भी नहीं है करके। उसके मुंह से कुछ शब्द नहीं निकल रहे थे कहने के लिए। तभी जो लू फैंग होता है वो आगे चल के आता है और युआम्बो को टीचर कह के पुकारता है, टीचर युआम्बो। तभी जो युआम्बो होता है वो पूरी तरीके से शॉक हो जाता है। कुछ ही टाइम के बाद जो लू फैंग होता है वो युआम्बो से कहता है कि मैं जानता हूँ कि आप काफ़ी ज़्यादा शौक हो टीचर, लेकिन आपको जब भी मेरी ज़रूरत पड़े और जब आपको सारी चीज़ें समझ आ जाए आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो वर्चुअल यूनिवर्स से, आप मेरा नंबर ले सकते हो। लू फैंग ने ये वाला जो नंबर है ये बस कुछ ही लोगों को दिया था इंक्लूडिंग युआम्बो, क्योंकि वो उनको काफ़ी ज़्यादा ग्रेट इंपॉर्टेंस देता था। वो उसे कह के जाता है कि अगर आपको कभी भी कोई भी ज़रूरत पड़े तो डेफिनेटली आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। ये बात लू फैंग भी समझ चुका था कि उसके यहाँ पे रहने से इन सब लोगों को काफ़ी ज़्यादा अनकंफर्टेबल सा फील हो रहा है, क्योंकि आफ्टर ऑल लू फैंग काफ़ी ज़्यादा पावरफुल ग्रेट बीइंग था। कुछ ही टाइम के बाद लू फैंग यहाँ से डिसअपेयर हो जाता है और लू फैंग के जाने के बाद इन लोगों के सांस के अंदर सांस आती है।
लू फैंग के जाने के बाद जो बाबाता होती है वो युआम्बो को कहती है कि big brother master Lu Feng काफ़ी ज़्यादा ग्रेटफुल है आपके लिए और इवन थॉट जब आप मर गए थे आपके द्वारा जो इनहेरिटेंस है उसके इनहेरिटेंस के कारण उन्हें काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट हुआ और आज वो इतने ज़्यादा पावरफुल बन पाए। तो आप उनसे काफ़ी आसानी से बात कर सकते हैं, आपको उनसे डरने की ज़रूरत नहीं है करके। और इसके अलावा उन्होंने तो आपसे कुछ बोला भी नहीं, फिर भी आप इतने ज़्यादा डरे हुए क्यों हो? उन्हीं के अंदर एक चिंपैंजी शेप का एक अंडाइंग फाइटर था, वो बाबा की तरफ देखता है और कहता है कि ग्वांगा यूनिवर्स कंट्री मास्टर ऑलरेडी हमारे लिए एक एशियंट और इनविंसिबल बीइंग है और उन्हें देख के हमारी फटके हज़ार हो जाती है। तो ये जो पैनिकल बीइंग है जो कि ह्यूमंस का, और ये एक यूनिवर्स मास्टर है, ये मिल्की वे ऑर्डर लीडर, ये कितना ज़्यादा पावरफुल है। इवन थॉट ये युआम्बो का एक फेवर हो करता हो, लेकिन उसके बाद भी ये काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है और ये हमें बस एक लुक के अंदर ही मार सकता है, मतलब जस्ट अपने आंखों से ही मार सकता है। तो हम इसके साथ कंफर्टेबल कैसे फील कर सकते हैं? बाबा ताओ, तुम उसके साथ तब से हो जब वो काफ़ी ज़्यादा वीक था, सो इसलिए तुम उसके साथ काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल हो, लेकिन हम उसे नहीं जानते, सो तो हमारे लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल है। इवन थॉट वो हमसे काफ़ी बड़ा फेवर हो करता हो, लेकिन उसके बाद भी हम उसके साथ रैकलेसली बिहेव नहीं कर सकते, अदरवाइज़ हम लोग काफ़ी ज़्यादा बड़ी मुसीबत में पड़ सकते हैं। अभी बाबा ता युआम्बो को कहती है कि मैं आपकी बात समझ सकती हूँ, इवन थॉट मैं पहले उसे लू फैंग नाम से पुकारा करती थी और जो अभी मार्शल लू फैंग है वो मेरे को इक्वली ट्रीट करने के लिए अपने पावर को सप्रेस करते हैं, लेकिन मैं अभी उन्हें लू फैंग नाम से नहीं पुकारती, मैं उन्हें मार्शल लू फैंग नाम से पुकारती हूँ। इवन थॉट मुझे भी कभी-कभी काफ़ी ज़्यादा नर्वस फील होता है उनके साथ। युआम्बो कहता है चाहे कुछ भी हो, चाहे हमने चाहे गलती से ही उसकी मदद क्यों ना की हो, लेकिन आफ्टर ऑल वो एक पावरफुल बीइंग है और हमें उसके साथ काफ़ी ज़्यादा इज्जत के साथ पेश आना चाहता है चाहिए। और इसी के साथ साथ चाहे वो जो मेरा ब्रोकन इनहेरिटेंस इसकी किसी भी काम आया हो, मेरे को सच्ची में भरोसा नहीं हो रहा, वो मेरा टूटा फूटा फालतू सा इनहेरिटेंस सच्ची में इतने ज़्यादा पावरफुल ग्रेट बीइंग को कल्टीवेट कर सकता है। बाबा ता तुम्हें इस बंदे के बारे में हमें सब कुछ बताना पड़ेगा। इसी के साथ जो बाबा ता होती है वो सबसे पहले युआम्बो और इन सब लोगों को वापस से युआम्बो प्लेनेट के अंदर लेके जाती है और वहाँ पे लेके जाने के बाद वो लुओ फैंग की सारी की सारी स्टार्टिंग से लेके एंड तक स्टोरी सुनाती है। लुओ फैंग कुछ टाइम के बाद मनी मन सोच रहा था कि वो समझ सकता है कि इवन टॉट अगर वो अपने पावर को सप्रेस करता है और उनके बराबर बन जाता है, उसके बाद भी उनके अंदर इतना दम नहीं हो सकता कि वो लुओ फैंग के आंखों के अंदर आंखें में आंखें डाल के उसे दे सके। इवन एक यूनिवर्स नाइट भी लुओ फैंग को इस तरीके से नहीं देख सकता, तो ये लोग किस तरीके से लुओ फैंग के साथ फ्रेंडली फील करते। एक्चुअली जो लुओ फैंग था उसे थोड़ा सा अकेलापन सा महसूस हो रहा था। इवन थॉट उसने युआम्बो को रिक्यूपरेट कर दिया था और उसके सोल्स को भी रिक्यूपरेट कर दिया था। उसको अभी अपने पुराने दोस्तों की याद आ रही थी, जैसे कि फायर हैमर स्क्वाड के कुछ दोस्त जिनसे वो काफ़ी ज़्यादा स्टार्टिंग के अंदर मिला था और बाकी और अपने पुराने अर्थलिंग दोस्तों की, लेकिन वो ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा पहले मर चुके हैं और चाहे लू फैंग कुछ भी कर ले, लू फैंग उन लोगों को वापस से ज़िंदा नहीं कर सकता।
और उनको रिकरेट करने का सबसे बड़ा रीज़न यह है कि वो स्टार ट्रैवलर लेवल के ऊपर थे और उनको रिकरेट करना मुश्किल है नहीं, पूरी तरीके से नामुमकिन है। इवन थॉट अगर लू फैंग उन लोगों को रिकरेट कर भी लेता है तो लू फैंग को बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी। एक फाइटर जो कि अंडाइंग लेवल के ऊपर भी ना हो, उसको रिकरेट करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है। इसी के बाद इन सारे थॉट्स खत्म होने के बाद जो लू फैंग होता है वो अपने हाथों को हिलाता है, उसके हाथों के अंदर स्टार टावर आ जाता है। वो सोचता है उसने अभी तक स्टार टावर के थर्ड लेवल को यूटिलाइज़ नहीं किया, उनके एंग्रेविंग्स को नहीं पढ़ा, उनके एंग्रेविंग्स को बस थोड़ा मोड़ा पढ़ के लू फैंग निर्वाणा इनकार्नेशन लेवल की ब्लेड टेक्निक को इन्वेंट कर पाया था और इसके अलावा वो ज़्यादा कुछ नहीं कर पाया। लू फैंग सोचता है काफ़ी ज़्यादा टाइम हो चुका है, अभी उसे अपनी पढ़ाई के ऊपर ध्यान देना चाहिए, इसलिए वो स्टार टावर के ऊपर स्टडी करना स्टार्ट कर देता है, क्योंकि at the end star tower एक लौता ऐसा ट्रेजर था लू फैंग के पास जो सबसे ज़्यादा मिस्टीरियस था और उसकी पावर अभी लू फैंग को इस वर्ल्ड वॉर के बाद तो पता ही चल चुकी थी। कुछ हंड्रेड ऑफ ईयर इसी तरीके से पास हो जाते हैं। अचानक से जो लू फैंग होता है वो अपनी आंखें खोलता है, उसे पता चलता है जो एंसेस्टर गॉड स्कूल है वो उसे ढूंढ रही है करके, क्योंकि जो उस टोकन उसको एंसेस्टर गॉड स्कूल के द्वारा दिया गया था उसके अंदर से एक कॉलिंग उसको देखने के लिए मिल सकती थी। इसके बाद जो लू फैंग होता है वो एंसेस्टर गॉड स्कूल की तरफ चला जाता है उन्हें देखने के लिए कि क्यों वो उसे पुकार रहा है। इसी के साथ साथ वो ऑलरेडी सब लोग जानते थे कि जो लू फैंग है वो पहले जितना कमज़ोर नहीं रहा और डेफिनेटली अभी लू फैंग की जो इज्जत विज्जत है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है पूरी की पूरी यूनिवर्स ओशन के अंदर। इवन थॉट ये जो एंसेस्टर गॉड्स है वो भी इस तरीके से लू फैंग को समन नहीं कर सकते। अगर उन्हें समन करना है तो लू फैंग को उन्हें एक अपॉइंटमेंट भेजना पड़ेगा उससे मिलने के लिए। लेकिन लू फैंग समझ सकता था कि जो एंसेस्टर गॉड्स है वो इतने एरोगेंट नहीं है कि वो लू फैंग को इस तरीके से बेइज्जत करने की कोशिश करेंगे। तो वो सोचता है कुछ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, इसलिए उन्होंने इस तरीके से लू फैंग को समन करने की कोशिश की। इसलिए जो लू फैंग होता है वो बिना वक्त बर्बाद किए उनकी तरफ चला जाता है। इसी के साथ एंसेस्टर गॉड स्कूल भुवना आइलैंड के ऊपर हम लोगों को लू फैंग देखने के लिए मिलता है। लू फैंग कहता है कि बहुत लंबा टाइम हो चुका है, हम मैंने आप लोगों को नहीं देखा। तभी एक आवाज़ आती है कि लू फैंग अंदर आओ, हमें तुमसे काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात करनी है। अंदर जाने के बाद हम लोगों को देखने के लिए मिलता है सबसे पहले जो double face ancestor god Lu Feng से मिलता है। उसके मिलने के बाद वो लू फैंग को एक वाइन देते हैं और ये जो वाइन थी ये काफ़ी ज़्यादा कीमती वाइन थी। इस वाइन को बनाने के लिए टेन थाउजेंड एराज से भी ज़्यादा पुरानी फ्रूट्स का इस्तेमाल किया गया है और इसके अंदर कुल मिला के वन ट्वेंटी एट थाउजेंड तरीके के आइस फ्रूट्स का इस्तेमाल किया है। तभी एट the end जो डबल फेस एंसेस्टर होता है वो लू फैंग से कहता है कि मैंने यहाँ पे बस तुम्हें वाइन देने के लिए नहीं बुलाया, यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट बात है जो कि मैं तुमसे कहना चाहता हूँ। जो ओरिजिनल यूनिवर्स है उन्होंने कुछ मैसेज तुम्हारे लिए भेजा है। लू फैंग काफ़ी ज़्यादा शॉक होता है। लू फैंग को समझ नहीं आ रहा था कि इस वक्त क्या हो सकता है जो कि ओरिजिनल यूनिवर्स लू फैंग को बताना चाहता है। वही डबल फेस एंसेस्टर जो होता है वो लू फैंग से कहता है कि जो न्यूज़ हम तुम्हें बताना चाहते हैं वो न्यूज़ ये है कि ये news actually huge x creator के बारे में है जो कि तुम्हारी ह्यूमन रेस से है। लू फैंग काफ़ी ज़्यादा शॉक होता है, ये किस तरीके की न्यूज़ है। वो कहता है कि हमें पता है शायद से कि ह्यूज एक्स किस तरीके से इनहेरिटेड हुए हैं, मतलब वो किस तरीके से मारे गए, वो यूनिवर्स ओशन के अंदर ग्रेट बींग्स के द्वारा मारे गए हैं और ये एक्चुअल में एक प्लान था।
गाइस वैसे सच्ची बोलूँ तो जो ह्यूज एक्स क्रिएटर है उनको इनमें से किसी ने नहीं मारा, उनको सेक्टर बीस्ट के द्वारा मारा गया है। सेक्टर बीस्ट के बारे में आपको फ्यूचर के अंदर पता चलेगा। फिलहाल के लिए डबल फेस एंसेस्टर कहता है कि इन सब चीज़ों के पीछे जो फर्स्ट ग्रेट मास्टर है, ग्रेट थंडर स्टार मास्टर और जो जैनजिया एम्परर और ड्रैगन रॉक एंसेस्टर है, इन तीनों का कुछ ना कुछ हाथ है इन सब चीज़ों के पीछे। ये तीनों के तीनों फर्स्ट इनकार्नेशन एरा से थे और ये काफ़ी ज़्यादा पावरफुल थे। जब लू फेंग इन सब लोगों का नाम सुनता है तो उसके दिमाग के अंदर काफ़ी ज़्यादा हेट से आ जाती है, उसके दिमाग के अंदर काफ़ी ज़्यादा मर्डरस इंटेंट आता है। उसका मन कर रहा था कि अभी के अभी जाके वो इन तीनों को मार दे, लेकिन वो जानता था कि इस वक्त रैकलेस बिहेव करने से कुछ नहीं होने वाला और ना ही लू फेंग इतना ज़्यादा पावरफुल था कि लू फेंग इन लोगों को मार सकता था। सबसे पहले लू फेंग इन तीनों के बारे में थोड़ी थोड़ी इन्फॉर्मेशन निकालता है वर्चुअल यूनिवर्स से। लू फेंग को पता चलता है ग्रेट थंडर स्टार मास्टर जो कि एक स्पेशल लाइफ फॉर्म है और ये थंडर स्टॉर्म स्टार से बिलोंग करता है। ये फर्स्ट रिकॉग्निशन एरा से है प्राइमल यूनिवर्स के। और साथ ही साथ ग्रेट थंडर स्टार मास्टर एक सुप्रीम मास्टर है और इसके अलावा जो जैनजिया एम्परर है वो एक स्पेशल लाइफ फॉर्म है और वो फायर सोर्स का स्पेशल लाइफ फॉर्म है और ये भी एक यूनिवर्स सुप्रीम मास्टर है। और साथ ही साथ जैनजिया एम्परर ग्रेटेस्ट लीडर है फायर सोर्स रेस का और ये काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। और वही जो ड्रैगन रॉक एंसेस्टर गॉड है वो one of the three ancestor gods के भी फर्स्ट इनकार्नेशन एरा से, मतलब ये तीन एंसेस्टर गॉड्स का भी बाप आप समझ सकते हो। एंसेस्टर गॉड लू फेंग से पूछते हैं क्या तुम्हें अभी प्रेशर फील हो रहा है? लू फेंग उन्हें कहता है कि वो तीनों के तीनों ट्रायनिकल सुप्रीम मास्टर्स है फर्स्ट रिकॉग्निशन एरा से, डेफिनेटली मैं उन्हें अभी नहीं मार सकता। लू फेंग इन लोगों से डरता तो नहीं था, लेकिन इनसे ये सब कुछ करने से क्या मतलब रह जाने वाला था। एट the end अगर लू फेंग इनको नहीं मार सकता था तो नहीं मार सकता था। वही एंसेस्टर गॉड लू फेंग से पूछता है क्या तुम्हें नहीं लगता कि ऐसी अपॉर्चुनिटी तुम्हें दोबारा नहीं मिलेगी? लू फेंग उन्हें कहता है कि अपॉर्चुनिटी अपॉर्चुनिटी तो तब तक आती रहेगी जब तक टाइम है, और जितना ज़्यादा टाइम आगे बढ़ता रहेगा उतनी ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ भी आती रहेगी। लेकिन इसी के बाद जो लू फेंग होता है वो एंसेस्टर गॉड से पूछता है कि मैं इतना बेवकूफ़ नहीं है, जो will power है ओरिजिन की वो मुझे इन सब चीज़ों के बारे में क्यों बताना चाहती है और वो हमारे ह्यूमन रेस की क्यों मदद करना चाहती है। ज़रूर इन सब चीज़ों के पीछे कोई ना कोई मतलब ज़रूर छुपा होगा, मैं इतना बेवकूफ़ नहीं हूँ। एंसेस्टर गॉड लू फेंग से बोलता है कि जो will power है प्राइमल यूनिवर्स की वो एक्चुअली उन तीनों को मारना चाहती है करके, और क्योंकि तुम ऑलरेडी इस यूनिवर्स की काफ़ी ज़्यादा पावरफुल पर्सन हो और तुम्हारे अलावा ये काम और कोई नहीं कर सकता। इन सब चीज़ों के बाद जो लू फेंग होता है वो काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज हो जाना लग जाता है, क्योंकि जो will power है वो इन तीनों को क्यों मरवाना चाहती है, ये चीज़ लू फेंग को फ़िलहाल समझ नहीं आ रही थी, लेकिन आपको आगे जाके पता चलेगा। एंसेस्टर गॉड लू फेंग से कहता है कि अभी इसके आगे तुम्हारी मर्ज़ी, तुम्हें अगर उन्हें मारना हो तो तुम मार सकते हो, अगर तुम्हें नहीं मारना हो तो तुम्हारी मर्ज़ी, हम तुम्हें फोर्स नहीं करने वाले।
इसके बाद Luo Feng double face ancestor god से कुछ नहीं कहता, बस उससे इतना कह देता है कि ये इंडीड हम ह्यूमंस के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैटर है और इस मैटर के बारे में मैं जल्दी कंसिडर करूँगा। इसी के बाद जो लू फैंग होता है वो डायरेक्टली प्राइमल चॉस सिटी जाता है। प्राइमल चॉस सिटी जाने के बाद वो प्राइमल चॉस सिटी लीडर से मिलता है और उनसे मिलने के बाद वो अपने टीचर को वो सारी बातें बता देता है जो कि उसके एंसेस्टर गॉड से हुई थी। जब एंसेस्टर गॉड को पता चलता है कि ह्यूज एक्स डोजो के पीछे मरने का उन तीनों का हाथ है, तो जो प्राइमल चॉस सिटी लीडर होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और लू फेंग उनके टेम्परामेंट को चेंज होते हुए साफ साफ देख सकता था, लेकिन वो जैसे तैसे करके प्राइमल चॉस सिटी लीडर को शांत कराता है और फिर प्राइमल चॉस सिटी लीडर भी कहता है कि आफ्टर ऑल मैं एक यूनिवर्स मास्टर हूँ, मैं इतना आसानी से इन सब चीज़ों से कैसे भड़क सकता हूँ, मैं जानता हूँ अपने आप को किस तरीके से कंट्रोल रखना चाहिए। इन सब बातों के बाद जो लू फेंग और प्राइमल चॉस सिटी लीडर होते हैं वो कुछ टाइम तक इसी तरीके से नॉर्मल कन्वर्जेशन करते हैं और पास्ट लाइफ के बारे में थोड़ी बहुत बातें करते हैं जो कुछ भी उनके साथ हुआ था पिछले दिनों। और वही प्राइमल चॉस सिटी लीडर लू फेंग से ये भी पूछते हैं क्या उसका आगे यूनिवर्स सुप्रीम मास्टर बनने का कोई प्लान है या नहीं, तो लू फेंग उन्हें साफ साफ कह देता है कि डेफिनेटली वो बनना चाहता है, लेकिन ये इतना आसान नहीं होने वाला था उसके लिए। बाकी लोगों का कंपैरिजन के अंदर जो लू फेंग ने जो रास्ता चूज़ किया था एक ट्रू गॉड बनने का, वो डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा मुश्किल था। अगर लू फेंग को ट्रू गॉड बनना था तो उसको अपना जीन लेवल लगभग लगभग नाइन्टी थाउजेंड टाइम्स तक स्ट्रॉन्ग करना था, जो कि लगभग लगभग पूरी तरह के इम्पॉसिबल सा लग रहा था, क्योंकि फ़िलहाल जो लू फैंग था वो already perfect level gene level के ऊपर था। अभी उसका gene level ten thousand eighty one times का था और इसके आगे एक लेवल भी नहीं बढ़ा था इतने सालों के अंदर। और जितना लू फैंग ने पढ़ा था, अगर वो ट्रू गॉड बनना चाहता है डुआंगडोंग रिवर के इनहेरिटेंस के मदद से या फिर जीन लेवल के अंडर से, तो जो फर्स्ट लेवल है वो थर्टी थाउजेंड टाइम्स के ऊपर स्टार्ट होता है, second level sixty thousand times के ऊपर और वही third level ninety thousand times के ऊपर। और जब वो नाइन्टी थाउजेंड टाइम्स तक अपने जीन लेवल को एक्सटेंड कर लेगा तो वो ऑलरेडी एक ट्रू गॉड बन जाएगा। और नाइन्टी थाउजेंड से फाइनली जो लास्ट जीन लेवल होता है वो वन लाख टाइम तक होता है, उसके आगे जीन लेवल कभी बढ़ता ही नहीं है। ये पूरी तरीके से एक परफेक्शन जीन लेवल है। इसी के बाद जो लू फैंग होता है वो प्राइमल चॉस सिटी लीडर के पास जाता है और उन्हें कहता है कि टीचर मैं जल्दी यूनिवर्स ओशन के लिए निकलने वाला हूँ। वही प्राइमल चॉस सिटी लीडर थोड़े से शौक रहते हैं और उन्हें समझ नहीं आता कि अभी लू फैंग ओरिजिनल ओशन जाके क्या करेगा। तभी लू फेंग उन्हें कहता है कि मुझे यूनिवर्स सुप्रीम मास्टर बनना है, तो उसके लिए मुझे काफ़ी सारी स्ट्रेंज ऑब्जेक्ट्स लगेगी और उन सारी स्ट्रेंज ऑब्जेक्ट्स के ऊपर स्टडी करना पड़ेगा। मुझे इस पूरे के पूरे वास्ट यूनिवर्स के अंदर जितनी भी चीज़ें हैं हर एक चीज़ के बारे में पढ़ना पड़ेगा। वही इसी के साथ साथ जो प्राइमल चॉसिटी लीडर होता है लू फेंग से ये भी पूछता है, इसका मतलब तुम अपने रिमोट ओशन को भी वापस से अपने साथ लेके जाओगे? तो लू फेंग उन्हें बस एक ही चीज़ बोलता है कि मुझे फ़िलहाल अपने रिमोट ओशन की कोई ज़रूरत नहीं है, मेरी रिमोट ओशन बॉडी और जो मेरी मोशा बॉडी है वो यहीं पे रहेगी, मैं अपने साथ बस अपनी अर्थलिंग बॉडी और आ, मोशा बॉडी को लेके जाने वाला हूँ। इसी के साथ लो फैंग ज़्यादा कुछ नहीं कहता और यहाँ से निकल जाता है। प्राइमल चार्ज सिटी लीडर बस मन ही मन कह रहे थे कि उनका ये जो डिसाइपल है कल को, जिसको वो हर एक छोटी छोटी चीज़ें सिखाया करते थे, वो आज फाइनली काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो चुका है और वो अपने लाइफ के डिसीजन खुद लेने के तादार पे आ चुका है। और इवन थॉट ये पूरे के पूरे ह्यूमन रेस का, पूरे के पूरे ह्यूमैनिटी का one of the most important pillar बन चुका है। मैं होप करता हूँ कि इसने ये जो रास्ता चूज़ किया है गोल्डी पावर पाथ का, जो कि one of the most difficult रास्ता है, इसके ऊपर इसे जल्दी सक्सेस मिले। वही लू फेंग जाते जाते ये सोच रहा था कि उसका जो अल्टीमेट गोल है वो life gene level ninety thousand times है, जो कि ऑलरेडी बस दो ही इनहेरिटेंस है जो कि इस चीज़ के अंदर सक्सीड हो पाया, जो कि डोंग डोंग रिवर इनहेरिटेंस के अंदर से थे और वो one of the best candidates थे। उनके अलावा अभी तक कोई भी इसके अंदर ये नहीं हुआ। वही लू फेंग सोचता है कि वो सबसे काफ़ी ज़्यादा अलग है और अगर वो अगर इन सब चीज़ों के अंदर पास नहीं हो पाया और अगर वो ninety thousand times gene level achieve नहीं कर पाया तो पूरे यूनिवर्स के अंदर कौन ही करेगा। जाते जाते प्राइमल चार सिटी लीडर बस लू फेंग को इतना कहता है कि तुम अपना ख्याल रखना। लू फेंग कहता है कि आप चिंता मत करो, मुझे पता है कि मुझे क्या करना चाहिए। आफ्टर ऑल जो प्राइमल चार सिटी लीडर थे और आज तक अभी तक जितनी भी चीज़ें हर रही थी और जो वो थ्री एंसेस्टर गॉड्स थे जो कि उन तीनों को मरवाना चाहते थे, इन सब चीज़ों से लू फेंग को ज़्यादा कुछ समझ नहीं आ रहा था और ना ही प्राइमल चार सिटी लीडर को समझ आया था। बट उनको एक चीज़ तो कंफर्म हो चुकी थी कि ज़रूर इन सब चीज़ों के पीछे एक बहुत बड़ी स्कीम है जिनके बारे में ये अभी तक कुछ भी नहीं जानते थे। तो इनको बस इन सब चीज़ों के लिए अपने आप को प्रिपेयर रखना था, उससे ज़्यादा कुछ नहीं। इसी के साथ लू फेंग वहाँ से डिसअपियर हो जाता है और वो प्राइमल यूनिवर्स से निकल जाता है। प्राइमल यूनिवर्स से निकलने के बाद जो लू फेंग होता है वो अपने आप से बस यही कह रहा होता है कि आज से उसे अपना जो मेजोरिटी टाइम है, जो अगले कुछ साल है, उसे वो तीन मोस्ट डेंजरस लैंड जो कि यूनिवर्स ओशन के है उनके अंदर बिताने पड़ेंगे और वहाँ पे जाके ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपीरियंस लेना पड़ेगा, ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को एक्सप्लोर करना पड़ेगा। ये हमको देखने के लिए मिलता है कि जब लू फेंग अपने स्टार टावर के अंदर जगह जगह के ऊपर जा रहा था और टिल्टेड पीक सेक्टर वगैरह बाकी जगहों के ऊपर जा रहा था तो काफ़ी सारे लोगों ने लू फेंग को देखा था। इवन वहाँ पर यूनाइटेड फोर्स कैंप के लोग भी थे, लेकिन इनमें से अभी किसी के अंदर भी इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो लू फेंग के आगे आ सके। इवन थॉट वो लू फेंग के स्टार टावर को देखते इधर उधर छुप जाते थे। उनको पता था कि लू फेंग कितना ज़्यादा पावरफुल है, जो पूरे के पूरे प्राइमल यूनिवर्स के जो एटी परसेंट से भी ज़्यादा यूनिवर्स मास्टर है वो सब मिलके भी लू फेंग को नहीं मार पाए, तो इनकी तो कोई औकात ही नहीं थी। सब लोग बस लू फेंग को देखते हुए काफ़ी ज़्यादा जेलस सा फील करते थे कि ये जो मिल्की वे ऑर्डर लीडर है इसके पास जितने भी ट्रेजर्स है वो इतने ज़्यादा यूनिक टाइप के क्यों है। इवन थॉट वो स्टार टावर जो कि पता नहीं हज़ारों करोड़ों सालों से इस तरीके से अगवा पड़ा हुआ था और वो भी एट the end इसी के हाथों में लगा। ये डुआंगडोंग रिवर इनहेरिटेंस का भी इनहेरिटर है।
काश कि हमारा भी ऐसा कुछ अच्छा खासा लक होता। इसी के साथ जब लू फैंग यूनिवर्स बोर्ड के अंदर एंटर किया था अपने स्टार टावर के साथ, तो वहाँ पे जितने भी लोग थे उन सब लोगों ने धीरे धीरे करके अपने अपने क्लाइंट्स के अंदर इस चीज़ की खबर देना स्टार्ट कर दी थी कि जो मिल्की वे हॉडी लीडर है वो यूनिवर्स बोर्ड के अंदर आ रहा है अपने स्टार टावर के साथ और वो इस वक्त अकेला है करके। ये जो न्यूज़ है ये United Force Alliance, Freedom Alliance और उसी के साथ पर्पल मून होली लैंड उन सब लोगों को भी पता चल जाती है कि इस वक्त लू फैंग अपने स्टार टावर को लेते हुए यूनिवर्स बोर्ड के अंदर एंटर किया है। और लगभग लगभग जितने भी बाकी के अलायंसेज होते हैं वो अपने बाकी सारे लोगों को बस इतना ही कहते हैं और इतना ही ऑर्डर देते हैं कि इस बार ये जो लू फैंग है वो काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंट लग रहा है अपनी स्ट्रेंथ को लेते हुए। और डेफिनेटली उन सब लोगों को ये भी पता था कि लू फैंग की स्ट्रेंथ कम तो नहीं है, इसलिए वो अपने सारे के सारे यूनिवर्स मास्टर्स को कह देते हैं कि लू फैंग को प्रोवोक करने की कोई ज़रूरत नहीं है और उससे जितना ज़्यादा दूर हो सके उतना ज़्यादा दूर रहना है और उसके रास्ते में कोई नहीं आएगा। इसके साथ लू फैंग को चारों तरफ घूमने के लिए काफ़ी ज़्यादा आसानी हो चुकी थी। वो जब भी आगे आता था और आगे जाता रहता था, कोई भी अगर यूनिवर्स मास्टर उसके रास्ते में आ भी जाता है तो वो खुद डर के भाग जाता था और जो नहीं भागते थे वो रिस्पेक्टफुली उसके लिए रास्ता छोड़ देते थे। और लू फैंग ज़्यादातर लोगों को कुछ भी नहीं कर रहा था और अभी तक तो लू फैंग ने कभी किसी को कुछ नुकसान नहीं पहुँचाया था। ये हम लोगों को लू फैंग देखने के लिए मिलता है जो कि अपने स्टार टावर के अंदर था। वो कहता है कि मैं लगभग लगभग 300 सालों से भी ज़्यादा बाहर हूँ और स्पेस ऑफ कल्टीवेशन के अंदर भी मैं कल्टीवेट कर रहा हूँ। वही वो कॉम्प्रहेंड वो स्टार टावर को कॉम्प्रहेंड कर रहा था करंटली और वो करंटली अपने अल्टीमेट लिमिट तक भी पहुँच चुका था। वो सेकंड वॉल्यूम ऑफ एक्सटर्मिनेशन को स्टडी कर चुका था जो कि one of the three sets of lost knowledge था, जो कि काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट था इन लोगों को मास्टर करना। लेकिन लू फैंग सोचता है कि स्टार टावर की मदद से उसको जितना ज़्यादा फ़ायदा हो चुका था उतना ऑलरेडी हो चुका और शायद से इतना इनफ होगा। वही इसी के बाद हम लोगों को स्टार टावर के बारे में भी काफ़ी कुछ बताया जाता है और वही स्टार टावर के काफ़ी सारे लेवल्स को डिस्क्रिमिनेट किया जाता है। और फिलहाल के लिए जो लू फैंग था वो स्टार टावर के फिफ्थ लेवल तक था। और एक बात मैं आप लोगों को बता दूँ कि स्टार टावर बाकी सारे ट्रेजर से काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट है। जब लू फैंग स्टार टावर के फिफ्थ लेवल के ऊपर होगा तो वो आराम से सेवन्थ या फिर एट्थ लेवल तक के अटैक को रिलीज़ कर सकता है स्टार टावर के थ्रू। लू फैंग कहता है कि जब वो आगे जाके अपना एक लेवल और बढ़ा लेगा और वो अपनी हायर लेवल की ब्लेड टेक्निक को एग्जीक्यूट करेगा तो उस टाइम तक वो शायद से सिक्स्थ या फिर सेवन्थ लेयर तक को कॉम्प्रहेंड कर पाएगा स्टार टावर के। कुछ इसी तरीके से बोलते बोलते ही 400 साल और बीत जाते हैं। जो लू फैंग था वो यूनिवर्स बोर्ड के अंदर ही भटक रहा था। फिलहाल जो लू फैंग था वो वर्लिंग स्वैम्प ओशन के अंदर था जो कि यूनिवर्स बोर्ड के इंटरनल रीजन के अंदर आता है। यहाँ पे हम लोगों को एक ग्रीनिश वर्लिंग स्वैम्प ओशन देखने के लिए मिल सकता था जहाँ पे काफ़ी ज़्यादा जिंजाटिक वर्लपूल था और वही हम लोगों को लगभग लगभग 12 यूनिवर्स मास्टर भी देखने के लिए मिल सकते थे। ये जो स्वैम्प ओशन था इसका जो लार्जेस्ट डायमीटर था वो लगभग लगभग 900 मिलियंस किलोमीटर तक का था। एक्चुअली गाइस ये जो वर्लपूल स्वैम्प ओशन था इसके अंदर ज़्यादातर ट्रेजर बॉर्न होते थे और ये वन ऑफ the most सबसे ज़्यादा खतरनाक एरिया था। यहाँ पे बस जो लोग काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंट होते थे वही लोग यहाँ पे आते थे और जब भी इस वर्लपूल स्वैम्प ओशन के अंदर कोई भी ट्रेजर बॉर्न होता था वो एटलीस्ट एक पैनिकल ट्रू ट्रेजर ज़रूर होता था।
वही हम लोगों को देखने के लिए मिलता है वहाँ पे जो जो बारह यूनिवर्स मास्टर थे वो काफ़ी ज़्यादा शांति से बैठे हुए थे, अपने अपना एक कोना पकड़ते हुए बस वेट कर रहे थे कि ये जो एंडलेस वर्लपूल है ये कब कोई ट्रेजर प्रोड्यूस करेगा। इन लोगों को ऑलरेडी भनक लग चुकी थी कि जल्दी यहाँ पे कोई ना कोई ट्रेजर प्रोड्यूस होने वाला है, इसलिए ये लोग वेट कर रहे थे। और जब ये लोग वेट कर ही रहे होते हैं तभी उन लोगों को एक स्ट्रिक ऑफ लाइट देखने के लिए मिलती जो कि काफ़ी ज़्यादा तेज़ थी। जैसे ये सब लोग देखते हैं कि ये चीज़ क्या है, ये लोग काफ़ी ज़्यादा शॉक हो जाते हैं क्योंकि ये स्टार टावर था। वो लोग काफ़ी ज़्यादा शौक थे कि यहाँ पे मिल्की वे ऑडी लीडर आ चुका है, ये यहाँ पे एग्जैक्टली क्या करने के लिए आया है। इसी के साथ वो जो बारह यूनिवर्स मास्टर थे वो स्टार टावर को देख सकते थे जो कि आगे और ज़्यादा डीप के अंदर जा रहा था। फिर उन लोगों को लगता है मे बी जो लू फैंग है वो यहाँ पे बस ऐसे ही घूमने के लिए आया होगा, लेकिन एकदम से जो स्टार टावर होता है वो रुक जाता है और फिर वापस से एक यू टर्न ले लेता है। इन सब लोगों की फट जाती है क्योंकि स्टार टावर उन्हीं लोगों की तरफ आ रहा था। उनमें से एक यूनिवर्स मास्टर के करीब काफ़ी ज़्यादा करीब स्टार टावर पहुँच जाता है और यही ये लोग काफ़ी ज़्यादा शौक थे। इनको लग रहा था कि आज ये जो बंदा है जिसके पास स्टार टावर आके रुका है, आज ज़रूर इसकी शामत आने वाली है। ये काफ़ी ज़्यादा अनलकी यूनिवर्स मास्टर है जो कि यहाँ पे फंस चुका है। ये कुछ ही टाइम के बाद लू फैंग बाहर आता है स्टार टावर के और वो बाकी के ग्यारह यूनिवर्स मास्टर्स की तरफ देखते हुए कहता है कि तुम ग्यारह लोग, तुमसे मुझे कोई मतलब नहीं है, तुम्हें ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, मैं बस यहाँ पे इसके लिए आया हूँ। और वो जो एक लौता यूनिवर्स मास्टर था जिसके करीब लू फैंग आया था, वो उसकी काफ़ी ज़्यादा फटके हज़ार हो चुकी थी। इवन थॉट उसकी पूरे पसीना पसीना हो चुका था। इसको समझ नहीं आ रहा था कि आखिर उसने क्या बिगाड़ा है लू फैंग का, उसका और लू फैंग का तो कोई लेना देना भी नहीं है, तो लू फैंग उसको ढूंढते हुए क्यों आया है करके। ऐसे जो यूनिवर्स मास्टर था ये थंडर स्टॉर्म स्टार रेस से था और इसका नाम थंडर शटल मास्टर था। ये जो थंडर शटल मास्टर होता है वो लू फैंग से कहता है कि मिल्की वे ऑडी लीडर, मैं तुमसे पहले कभी भी नहीं मिला, ना ही मैंने तुम्हें पहले कभी देखा है और हम दोनों के बीच में कोई दुश्मनी भी नहीं है, तो तुम मुझे इस तरीके से क्यों टारगेट कर रहे हो करके। लू फैंग कहता है कि नो ग्रजेस, वैसे बात तो तुम्हारी सही है कि हम दोनों के बीच में कोई लेना देना नहीं है, लेकिन बस मैं तुम्हें इसलिए टारगेट कर रहा हूँ क्योंकि तुम्हारी रेस का हम तुम्हारे साथ काफ़ी बड़ा लेना देना है करके। के साथ वो जो बंदा था वो और कुछ कह पाता इससे पहले लू फेंग उसे कहता है कि ज़्यादा कुछ बकवास करने की ज़रूरत नहीं है, अंदर आ जाओ। इसी के साथ उसका जो स्टार टावर होता है उसका बेसमेंट का दरवाज़ा खुल जाता है जिसके अंदर से एक ब्लैक होल हम लोगों को देखने के लिए मिल सकता था। और ये जो ब्लैक होल होता है वो एकदम से थंडर जाइंट मास्टर को अपने अंदर एकदम से सकिन कर लेता है। वही वो जो ग्यारह यूनिवर्स मास्टर थे वो बस देखते ही रह जाता है कि ये स्टार टावर कितना ज़्यादा पावरफुल है, इसके सामने यूनिवर्स मास्टर मतलब चूहे बिल्ली के बराबर में है, इसने तो इसको ऐसे अंदर ले लिया जैसे कि मानो क्या हो। वही ये लोग काफ़ी ज़्यादा अपने आप को लकी फील कर रहे थे कि लो पेंग ने इनमें से किसी को टारगेट नहीं किया करके। वो लोग सोच रहे थे बेचारा वो यूनिवर्स मास्टर वो काफ़ी ज़्यादा अनलकी होगा। टावर के अंदर जाने से पहले जो लू फेंग होता है वो उन ग्यारह यूनिवर्स मास्टर्स की तरफ देखता है और उन्हें कहता है कि मैंने थंडर शटल मास्टर को थंडर ग्रेट थंडर स्टार मास्टर की वजह से पकड़ा हुआ है और तुम इस न्यूज़ को जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी स्प्रेड कर सकते हो और तुम्हें करना भी होगा। और सब लोगों को बता दो कि मैं इस वर्लपूल स्वैम्प ओशन के सेंटर के अंदर हूँ और लगभग लगभग दस साल के लिए वेट करूँगा ग्रेट थंडर स्टार मास्टर के लिए। और अगर वो अगले दस सालों के अंदर नहीं आता तो मैं इस थंडर शटल मास्टर को मार दूँगा। क्या तुम सब लोगों ने मेरी बात सुनी? इसी के साथ वो ग्यारह क्या ग्यारह लोग वैसे तो मुँह में से कुछ बोलने नहीं वाले थे, लेकिन लो फैंग की बात सुनते हुए वो कहता है कि don't worry milky way holiday leader, ये तो हमारा काम है करके, हम तुम चिंता मत करो, हम जल्दी से जल्दी इस न्यूज़ को बहुत ज़्यादा तेज़ी से स्प्रेड कर देंगे। इसी के बाद लो फैंग कुछ नहीं कहता, स्माइल करता और वापस से अपने स्टार टावर के अंदर चला जाता है। और जाते जाते लू फैंग उनको ये भी कहते हुए जाता है कि तुम यहाँ पे शांति से उस वैल्यूएबल के लिए वेट कर सकते हो जो कि यहाँ पे बॉर्न होने वाला है, और मेरे बारे में चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं है उन सब चीज़ों के अंदर, मैं बस यहाँ पे अपना शांति से बैठा रहूँगा जब तक तुम में से कोई मुझे तंग नहीं करता। वही स्टार टावर के अंदर जाने के बाद जो लू फैंग होता है वो थंडर शटल मास्टर को कहता है कि अगर तुम्हारे ग्रेट थंडर स्टार मास्टर यहाँ पे नहीं आते तो मुझे ब्लेम करने की कोई ज़रूरत नहीं है तुम्हारे मौत के लिए, तुम मारे जाओगे। इसी के बाद सीन चेंज होता है और हम लोग को तीन यूनिवर्स मास्टर देखने के लिए मिलता है, जिसके अंदर से एक ग्रेट थंडर मास्टर भी था और बाकी के दो लोग ड्रैगन रॉक एंसेस्टर और जैंतिया मास्टर थे। वही वो जो ड्रैगन रॉक एंसेस्टर गॉड होता है वो ग्रेट थंडर से कहता है कि वो जो ह्यूमन ब्राट है उसने तुम्हारे यूनिवर्स मास्टर को कैप्चर कर लिया है और उसने ये न्यूज़ फैलाई है कि वो दस साल तक तुम्हारे लिए वर्लपूल स्वैम्प ओशन के अंदर वेट करेगा। और गाइस दस साल इनफ थे किसी भी यूनिवर्स सुप्रीम मास्टर को वर्लपूल स्वैम्प ओशन के अंदर पहुंचने के लिए। एवं थॉट इतने टाइम के अंदर तो कोई भी यूनिवर्स मास्टर किसी भी कोने तक पहुंच सकता था पूरे के पूरे यूनिवर्स ओशन के। जैनजिया मास्टर और dragon master thunder star master से कहते हैं अगर तुम नहीं जाते तो तुम पूरे के पूरे यूनिवर्स ओशन की कम्युनिटी के लिए एक लाफिंग स्टॉक बन जाओगे कि एक यूनिवर्स मास्टर ने तुम्हें बुलाया और तुम वहाँ पे गए भी नहीं करके। इसी के बाद जो जैनजिया मास्टर होता है और जो ड्रैगन मास्टर होता है वो दोनों के दोनों थंडर स्टार मास्टर से पूछता है क्या तुम वहाँ पे जाने वाले हो। ग्रेट थंडर मास्टर कहता है कि मैं ज़रूर जाऊँगा, आफ्टर ऑल अगर मैं नहीं जाता तो मैं डेफिनेटली सबके लिए एक मजाक बन के रह जाऊँगा, ज़रा मैं भी देखूँ कि ये इंसान ये किस लायक है। ग्रेट थंडर स्टार मास्टर कहता है कि वो जो लू फैंग है वो बस एक यूनिवर्स मास्टर है, उसके बाद भी वो यूनिवर्स सुप्रीम मास्टर को कमज़ोर समझता है जस्ट उसके वैल्यूएबल के वजह से। मैं जानता हूँ उसके पास जितने भी वैल्यूएबल्स है वो काफ़ी ज़्यादा एक्सट्रीम पावरफुल है, लेकिन जस्ट वो अभी एक यूनिवर्स मास्टर है और उसे ये समझना चाहिए कि उसकी कोई औकात नहीं है यूनिवर्स सुप्रीम मास्टर के सामने, और वो इस तरीके से मुझे अपने पास बुला रहा है, ये एक सुसाइडल मैसेज है, वो खुद अपना कवर खोद रहा है। साथ वो फाइनली प्लान कर लेता है कि वो लू फैंग को मारने के लिए जाएगा, क्योंकि आफ्टर ऑल अगर वो लू फैंग को मारेगा तो उसके वैल्यूएबल्स के थ्रू में भी हो सकता है कि वो ट्रांसेंड इनकार्नेशन को पार कर सकता है। ड्रैगन मास्टर और जैनजिया मास्टर ग्रेट थंडर मास्टर से पूछते हैं क्या लू फैंग को पता है कि यूजैक्स के डेथ के पीछे हमारा हाथ है। वही ग्रेट थंडर मास्टर कहता है कि मे भी हो सकता है ऐसा, क्योंकि वो जो यूजैक्स है मे बी उसने मरने से पहले ह्यूमंस को बता दिया हो इन सब चीज़ों के बारे में। सो ये नेचुरल है कि लो फैंग इसलिए हमें टारगेट कर रहा हो, लेकिन इस चीज़ से हमारा कोई मतलब नहीं है कि इस चीज़ के बारे में उसे पता है या नहीं पता है। आफ्टर ऑल ये जो लू फैंग है ये बस एक यूनिवर्स मास्टर है जिसकी कोई औकात नहीं है हमारे सामने। मैं लू फैंग से जल्दी डील करूँगा, उसका जल्दी मैं चिकन डिनर बना के आता हूँ, तब तक तुम गुड न्यूज़ का इंतज़ार करो। वही जेंजिया मास्टर और ड्रैगन मास्टर अपने रेस के जितने भी लोग होते हैं उन सारे रेसेस के लोगों को बोल देता है कि जो भी यूनिवर्स बोर्ड के अंदर है वो सब जल्दी से जल्दी यूनिवर्स बोर्ड को छोड़ दो, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी, या फिर अगर तुम यूनिवर्स बोर्ड के अंदर हो भी तो किसी सीक्रेट प्लेस के अंदर छुप जाओ, चाहे कुछ भी हो जाए, लू फैंग के सामने किसी को भी आने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उनको डेफिनेटली पता था कि लू फैंग अभी इन तीनों को टारगेट करने वाला है। तो हो सकता था कि लू फैंग उनके जो लोग हैं उनको मार दे, इसलिए उन्होंने पहले ही अपना ये लॉ पास कर दिया था कि अब से कोई भी लू फैंग से नहीं मिलेगा। वही हम लोगों को पर्पल मून होली लैंड का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे एक पीक जिंग नाम का एक यूनिवर्स मास्टर होता है जो कि अभी अभी लेवल फाइव के ऊपर पहुँचा हुआ होता है। वही पर्पल मून होली लैंड के जो एंसेस्टर होता है वो इस बंदे की तरफ देखते हुए कहता है और उसे कॉन्ग्रेचुलेट करते हैं सबसे पहले, और उसे ये भी कहता है कि तुम अभी होली लैंड को लीव कर सकते हो और तुम बाहर यूनिवर्स ओशन के अंदर आराम से घूम सकते हो, क्योंकि फाइनली तुम उतने ज़्यादा पावरफुल और उतने ज़्यादा कैपेबल हो चुके हो। वही वो जो पर्सन था पीजिंग जिसके सोलह आर्म्स थे और चार मुंह थे, वो बंदा कहता है कि फाइनली फाइनली मैंने यूनिवर्स बोर्ड के बारे में काफ़ी कुछ सुना है, फैंटेस्टिक, अभी मुझे काफ़ी ज़्यादा घूमने के लिए मिलेगा। इसी की तरह अगर मैं बढ़ता रहा तो मैं ज़रूर एक काफ़ी ज़्यादा पावरफुल ग्रेट बीइंग बनूंगा फ्यूचर के अंदर। चला देखते हैं कि इस यूनिवर्स ओशन के अंदर कोई है या नहीं जो कि मुझे टक्कर दे सके। वही इसी के बाद जो पीजिंग मास्टर होता है वो सबसे पहले टिटेड पीक सेक्टर के अंदर हम लोगों को देखने के लिए मिल सकता था। उसकी आंखों के अंदर हम लोगों को बर्निंग फायर देखने के लिए मिल सकती थी। वो सबसे पहले एक पर्सन को टारगेट करता है, उसे की तरफ टारगेट करते हुए वो उसे कहता है कि तुम, हाँ तुम, मेरा नाम पीजिंग मास्टर है और मैं पर्पल मून होली लैंड से हूँ और तुम्हें प्राउड फील करना चाहिए कि मैंने तुम्हें सबसे पहला अपना कंपटीटर लिया है, सबसे पहले ट्रायल के लिए। ये जो पीजिंग मास्टर था इसके बैक के ऊपर हम लोग को ब्लैक विंग्स भी देखने के लिए मिल सकते थे जो कि काफ़ी ज़्यादा वाइट थे, और वही इस बंदे के सोलह सोलह हाथ भी थे। वही वो जो सामने वाला रॉक जाइंट होता है वो बीजिंग मास्टर की तरफ देखते हुए कहता है कि मैंने कभी भी तुम्हारे बारे में नहीं सुना, तुम कौन हो करके, और तुम मे भी एक न्यू कमर होंगे, तो तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई इस तरीके से यूनिवर्स ओशन के अंदर आने के लिए, और आए तो आए और मेरे जैसे एक पुराने यूनिवर्स मास्टर को चैलेंज कर रहे हो, क्या तुम पागल हो चुके हो। वही वो जो स्टोन जाइंट होता है वो पीजिंग मास्टर की तरफ देखता है और उसे कहता है कि तुम भूल चुके हो कि तुम अभी अभी एक यूनिवर्स मास्टर बने हो, तुम्हें दिखाना पड़ेगा कि एक यूनिवर्स मास्टर कितना ज़्यादा कैपेबल और कितना ज़्यादा पावरफुल होता है। इसी के साथ वो उसके ऊपर अटैक कर देता है डायरेक्टली। अटैक करते हुए वो स्टोन जाइंट पीजिंग मास्टर की तरफ देखते हुए बस यही कहता है कि ये तुम्हारा फर्स्ट टाइम था जब तुम यूनिवर्स ओशन के अंदर एंटर किए थे और शायद से लास्ट टाइम भी। वो जो रॉक जायंट था वो अपने डोमेन को एक्टिवेट कर देता है ताकि पीजिंग मास्टर जो है वो वहाँ से टेलीपोर्ट ना कर सके।
वही पीजिंग मास्टर हंसते हुए कहता है कि तुम मुझे मारना चाहते हो। वो हंसता है और कहता है कि मैं जब चाहे यहाँ से जा सकता हूँ, मुझे कोई नहीं रोक सकता। क्या तुम्हें सच्ची में लगता है कि तुम मुझे रोक सकते हो? इसी के बाद जो पीजिंग मास्टर होता है वो ज़ोर से चिल्लाता है फ्रीज, और इसी के साथ सडनली हम लोगों को काफ़ी सारे लाइट पिलर देखने के लिए मिलते हैं जो कि अलग अलग कलर्स के थे। जो फाइव कलर लाइट पिलर्स थे ये डायरेक्टली जाते हैं और उस बंदे को पूरी तरीके से एक्वायर कर लेते हैं, मतलब घूम जाते हैं, मतलब उसको पूरी तरीके से घेर लेते हैं। और ये सामने वाले पर्सन का नाम एट रून मास्टर था। वही एट रून मास्टर काफ़ी ज़्यादा कोशिश करता है इन लाइट पिलर से बचने की। वही पीजिंग मास्टर हंसता और कहता है कि तुम्हें सच्ची में लगता है कि तुम मेरे इन लाइट पिलर्स को ब्रेक कर सकते हो? मास्टर जब सामने वाले मास्टर को इतना ज़्यादा स्ट्रगल करते हुए देखता है तो वो बस इतना ही कहता है कि मैं होली लैंड के अंदर लगभग लगभग 18 यूनिवर्स एरा से हूँ और मैं काफ़ी ज़्यादा टाइम से स्टडी कर रहा हूँ golden laws, wood law, fire law, water law और अर्थ लॉ को, और मैंने अपनी खुद की सुप्रीम टेक्निक्स को भी बनाया इन सारे फाइव बेसिक लॉज को करते हुए। और क्या तुम्हें सच्ची में लगता है कि तुम इस सारी चीज़ों को इतना ज़्यादा आसानी से ब्रेक कर सकते हो? इस वक्त जो पीजिंग मास्टर था वो काफ़ी ज़्यादा सेटिस्फाई सा फील कर सकता था। एट रून मास्टर जोर से दहाड़ता और कुछ ही टाइम के अंदर उसके आसपास का जो इफेक्ट होता है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है। इसी के बाद वो पीजिंग मास्टर की तरफ देखता है और उसे कहता है कि तुम्हारी बाइंडिंग पावर सच्ची में काफ़ी ज़्यादा इंप्रेसिव है, लेकिन ये बस मुझे थोड़ा बहुत स्लो डाउन कर सकती है, ये मेरी फाइटिंग पावर को कम नहीं कर सकती। ब्राट पीजिंग मास्टर आओ मैं भी देखूँ कि तुम्हारे अंदर कितना ज़्यादा दम है। वहाँ पे हम लोगों को बाकी के तीन यूनिवर्स मास्टर्स भी देखने के लिए मिल सकते थे। ये जो बाकी के तीन यूनिवर्स मास्टर्स थे ये होंग अलायंस से थे और जनरली इन लोगों का काम बस इतना ही था कि जितने भी न्यू यूनिवर्स मास्टर्स होते थे ये उनके बारे में पता लगाते थे, उनकी कमियाँ, उनकी पावर्स और काफ़ी कुछ। उन सब लोगों के बारे में पता लगाने के बाद ये लोग वर्चुअल यूनिवर्स के अंदर वो सारा डेटा अपडेट कर देते थे। और जब वो पीजिंग मास्टर को फाइट करते हुए देखते हैं तो वो कहते हैं कि हमें जल्दी से जल्दी इस बंदे के बारे में जितना भी डेटा है वो प्राइमल चॉस सिटी लीडर की तरफ भेजना पड़ेगा। वही सीन शिफ्ट होता है, हम लोग को थंडर स्टार मास्टर देखने के लिए मिलता है जो कि इस वक्त हम लोगों को टिल्टेड पीक सेक्टर के अंदर देखने के लिए मिल सकता था। उसको एक्चुअली रास्ते के अंदर काफ़ी सारे यूनिवर्स मास्टर ने घेर लिया था जिनके साथ वो फाइट करते हुए आ रहा था और वो फाइनली अभी लो फैंग की तरफ आगे बढ़ रहा था यूनिवर्स बोर्ड के अंदर अपनी टॉप स्पीड के साथ। एकदम से हम लोग को पर्पल स्टोन स्पैम का नज़ारा दिखाया जाता है जहाँ पे लू फैंग इस वक्त अपना स्टार टावर लेते हुए बैठा था। वहाँ पे कुल मिला के ऑलरेडी ग्यारह यूनिवर्स मास्टर ऑलरेडी थे। वही वहाँ पे हम लोग को एक और यूनिवर्स मास्टर देखने के लिए मिलता है। वो जब यूनिवर्स मास्टर आता है यहाँ पे और वो आसपास के नज़ारे को देखता है तो वो काफ़ी ज़्यादा शौक होता है। वो वो नौ मजले की बड़ी सी स्टार टावर को भी देखता है और वो लू फैंग के स्टार टावर को देखते हुए बस जेलेसी फील कर रहा था कि जो लू फैंग है वो इतना ज़्यादा कम एराज तक उसने अपना आप को कल्टीवेट किया, लेकिन उसके बाद भी उसके पास इतने ज़्यादा डिवाइन ट्रेजर्स है। काश कि ये सारे ट्रेजर्स इसके पास भी होते। जब ये बंदा यहाँ पे एंटर हुआ था तभी लू फैंग को पता चला था कि यहाँ पे एक दूसरा यूनिवर्स मास्टर भी आ चुका है। और जब लू फैंग इस बंदे के बारे में पता लगाता है तो उसे पता चलता है कि ये पर्पल मून होली लैंड है।
और लू फैंग के लिए already purple moon holy land वालों ने काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट की थी, इसलिए डेफिनेटली जो लू फैंग था वो पर्पल मून होली लैंड को अपना दुश्मन मानता था। इसलिए लू फैंग सोचता है कि इसके मज़े तो लेना बनता है और इसी के साथ लू फैंग अपनी जगह से गायब हो जाता है। अपनी जगह से गायब होने के बाद वो फाइनली उसी जगह पे वापस से अपीयर होता है जहाँ पे वो बंदा था। वही आसपास जितने भी वो ग्यारह यूनिवर्स मास्टर थे उनके वापस से फट जाती है लू फैंग को देखने के बाद। वही लू फैंग उन लोगों की तरफ देखता है और स्माइल करते हुए बोलता है, गाइस तुमको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, इस बार भी मैं तुम्हें कुछ नहीं करूँगा, मैं बस यहाँ पे इस बंदे के लिए आया हूँ करके। इसी के बाद लू फैंग पर्पल पू मास्टर की तरफ देखता है और उसकी तरफ देखते हुए लू फैंग कहता है,
तुम पर्पल मून होली लैंड वालों ने मेरे लिए ऑलरेडी कम मुसीबत पैदा नहीं की थी और इतना कुछ करने के बाद भी तुम्हारे अंदर इतना दम है कि तुम मेरे सामने इस तरीके से आ रहे हो, तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई करके।
वही ये जो पर्पल पू मास्टर होता है ये काफ़ी ज़्यादा घमंडी होता है। वो लू फैंग की तरफ देखता है और कहता है कि मैं यहाँ पे क्यों नहीं आ सकता, ये यूनिवर्स बोट है करके, ना कि तुम्हारी ह्यूमन टेरिटरी। इवन थॉट ये तुम्हारी ह्यूमन टेरिटरी होती मैं फिर भी वहाँ पे आता हूँ, तुम कोई नहीं होते मुझे रोकने वाले, पूरे के पूरे ओरिजिनल यूनिवर्स के अंदर कोई हमें नहीं रोक सकता, हम पर्पल मून होली लैंड वाले हैं। वही लू फैंग उसकी तरफ देखता है और कहता है अच्छा तो तेरे को अपनी अकड़ दिखानी है, चल ठीक है फिर तू भी आ जा अंदर और अंदर आके थंडर स्टार मास्टर को कंपनी दे देना। वही लू फैंग स्माइल करता है और अपने स्टार टावर के बेसमेंट के दरवाजे को खोल देता है और ये जो पर्पल पू मास्टर होता है वो एकदम से अंदर खींचा चले जाने लग जाता है। वही पर्पल पू मास्टर जोर जोर से चिल्ला रहा था, अगर तुम ऐसा करोगे तो तुम पर्पल मून होली लैंड वालों के साथ दुश्मनी करोगे और डेफिनेटली तुम उनको उनके साथ दुश्मनी करोगे तो तुम उनको अपना एनिमी बनाओगे, क्या तुम सच्ची में उनको अपना एनिमी बनाना चाहते हो? लू फैंग कहता है कि मुझे घंटा भी फ़र्क नहीं पड़ता तुम्हारे पर्पल मून होली लैंड से, दम होना तो किसी को भेज देना, मिलेंगे किसी कोठे पे। ये जो पर्पल मून मास्टर होता है वो लू फैंग से कहता है क्या तुम मुझे सील करना चाहते हो, तुम कर लो, मैं अपने आप को एक्सप्लोर कर लूँगा, मेरे पास मल्टीपल बॉडीज़ है, इवन थॉट अगर मैं एक बॉडी को खो भी देता हूँ तो मुझे कोई भी फ़र्क नहीं पड़ने वाला, लेकिन तुम एक चीज़ याद रखना कि पर्पल मून होली लैंड तुमको इतने आसानी से नहीं जीने देगी करके। लू फैंग उसी की तरफ देखता और उसे कहता है कि हम ऑलरेडी एनिमीज बन चुके हैं, तो मुझे थ्रेटन करना बंद करो, मुझे डराना बंद करो, मैं हर एक यूनिवर्स मास्टर को कैप्चर करूंगा जो भी पर्पल मून होली लैंड से होगा। वहाँ पे वो जो बारह यूनिवर्स मास्टर थे वो काफ़ी ज़्यादा डर जाते हैं लू फैंग के इस तरीके के व्यवहार से। इंडीड वो काफ़ी ज़्यादा डरे हुए थे, लेकिन उन सब लोगों को पता था, वो ज़्यादा सरप्राइज नहीं थे, उनको पता था कि purple moon holy land humanity के साथ कितनी बड़ी दुश्मनी ये करती है। जब लास्ट टाइम लोगों के बीच में वॉर हुआ था तो पर्पल मून होली लैंड के वजह से ह्यूमैनिटी को काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें आई थी। तो जो डेफिनेटली जो ह्यूमैनिटी है वो पर्पल मून होली लैंड वालों से काफ़ी ज़्यादा नफरत करती होगी, तो ये कोई नई बात नहीं थी, ये सब इन लोगों के आपस के मतभेद थे।
वही लू फेंग स्टार टावर के अंदर बैठे बैठे बस यही सोच रहा था कि पर्पल मून होली लैंड पता नहीं अपने आप को क्या समझती है करके। वो डेफिनेटली चाहती है कि जो ह्यूमन टीम है वो पूरी तरीके से इनहेरिटेड हो जाए। उनके पास 400 से कम यूनिवर्स मास्टर्स है और इस वक्त ह्यूमंस के पास ऑलरेडी 400 से भी ज़्यादा यूनिवर्स मास्टर्स है, तो हमको इतना ज़्यादा डरने की ज़रूरत नहीं है उन लोगों से। और इसके बाद भी वो इस तरीके से अगर मेरे सामने अपनी अकड़ दिखाएंगी तो डेफिनेटली मैं इन लोगों को बिल्कुल भी नहीं छोड़ने वाला। और आफ्टर ऑल अगर वहाँ पे वो पर्पल मून होली लैंड का एंसेस्टर भी आ जाता है तो वो गधा भी मेरा कुछ उखाड़ नहीं पाएगा, भले वो एक एशियंट बीइंग हो, लेकिन जो मेरा स्टार टावर है वो भी इस वक्त मैं लेवल एट तक का अटैक आराम से परफॉर्म कर सकता हूँ। और जब मैं डुआंग मी टेक्निक को परफॉर्म करूँगा तो मैं लेवल नाइन तक रीच कर जाऊँगा। और अल्टॉट मुझे नहीं लगता अगर मैं अपने फुल फॉर्म के अंदर आ गया तो मैं लेवल टेन तक के अटैक को भी रीच कर सकता हूँ। फिलहाल के लिए तो मुझे कोई ज़रूरत नहीं है इन पर्पल मून होली लैंड वालों से डरने के लिए। लू फेंग देखता है कि अभी अभी जो कुछ भी उसने तमाशा किया था, मतलब पर्पल पू मास्टर को अपने स्टार टावर के अंदर कैद कर लिया था, ये सारा नज़ारा देखने के बाद बाकी के जो यूनिवर्स मास्टर्स थे वो काफ़ी ज़्यादा डर चुके थे। वही लू फेंग बाकी लोगों की तरफ देखता और उनको तरफ देखते हुए कहता है कि डियर ऑल my friends, तुम्हें डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, जब तक तुम्हारे और मेरे बीच में कोई भी बैड ब्लड नहीं है, फिर कोई दुश्मनी नहीं है, तो मैं तुम्हारे ऊपर अटैक नहीं करने वाला, तुम आराम से अपना काम कर सकते हो। और इसी के बाद लू फेंग स्टार टावर के अंदर आराम से बैठ जाता है, सारी विंडोज़ को क्लोज कर लेता है और वापस से चारों तरफ काफ़ी ज़्यादा शांति हो जाती है। कुछ टाइम के बाद सब लोग बस यही बात कर रहे थे कि ये लू फेंग सच्ची में पागल हो चुका है, इसने पहले थंडर शटल मास्टर को पकड़ा और अभी पर्पल पू मास्टर को, कि लू फेंग अपने आप को सबका दुश्मन क्यों बनाना चाहता है। आफ्टर ऑल ये कितना भी ज़्यादा पावरफुल क्यों ना हो, लेकिन ये इन सारे एशियंट बीइंग से कैसे लड़ेगा। थंडर शटल मास्टर का जो मास्टर है, मतलब थंडर स्टार मास्टर, वो ऑलरेडी एक एशियन बीइंग है और वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है और वो एक यूनिवर्स सुप्रीम मास्टर है। और वही पर्पल मून होली लैंड के जो एंसेस्टर है वो भी एक यूनिवर्स मास्टर है। तो लू फैंग एक यूनिवर्स मास्टर होते हुए एक यूनिवर्स सुप्रीम मास्टर के साथ कैसे फाइट कर पाएगा? ये सच्ची में कुछ ज़्यादा ही पागलपन हो रहा है। वो लोग जानते थे कि डेफिनेटली लू फैंग कितना भी ज़्यादा पावरफुल क्यों ना हो, लेकिन अगर लू फैंग ने इन लोगों के साथ फाइट की तो डेफिनेटली लू फैंग को काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें आने वाली है। लोगों को लू फैंग देखने के लिए मिलता है स्टार टावर के अंदर। वो उस पर्पल पू मास्टर के साथ बात कर रहा होता है और वो कहता है कि don't worry, मैं तुम्हें इतना आसानी से नहीं मारने वाला करके। एक्चुअली मेरा कोई इंटेंशन नहीं था पर्पल मून होली लैंड के साथ दुश्मनी करने का, लेकिन तुम्हारा पर्पल मून होली लैंड पता नहीं उन्होंने कभी भी ह्यूमंस के लिए कुछ अच्छा नहीं सोचा और वो हमेशा हम लोगों से दुश्मनी करना चाहता था। इवन थॉट जो कुछ भी वॉर के अंदर हुआ उन सारी चीज़ों को मैं भूल भी सकता हूँ और मैं समझ सकता था उस टाइम को, और डेफिनेटली उन सारी चीज़ों को मैंने दिल पे भी नहीं लिया था। लेकिन उसके बाद पर्पल मून होली लैंड ने एक्चुअली सारा का सारा इनहेरिटेंस बाकी सारे पावरफुल ग्रुप्स के अंदर इस तरीके से बांट दिया। डेफिनेटली तुम ऑब्वियसली चाहते हो कि वो बाकी के जो यूनाइटेड फोर्स अलायंस वाले लोग हैं वो पावरफुल बने और वो ह्यूमंस के साथ पावरफुल ना बन पाए और ह्यूमंस फ्यूचर के अंदर उनसे ज़्यादा पावरफुल ना बन पाए।
तो डेफिनेटली तुम इतना ही चाहते हो कि लो जो ह्यूमन रेस है वो कभी भी ग्रो ना करे। तो अगर तुम लोगों ने कभी भी हमारे ह्यूमन रेस के बारे में अच्छा नहीं सोचा तो डेफिनेटली हम तुम्हारे बारे में अच्छा कैसे सोच सकते हैं करके। काफ़ी ज़्यादा टाइम से जो पर्पल पू मास्टर जो कुछ भी नहीं कह रहा था वो फाइनली अपनी आंखें खोलता है और ब्लू फैंग की तरफ देखते हुए कहता है कि जो हमारे एंसेस्टर है उन्होंने तुम्हें एक मैसेज देने के लिए कहा है। उन्होंने एक स्माइल के साथ बोला तुम्हें कि तुम होते कौन हो कि तुम हमें इस तरीके से फोर्स करोगे किसी भी चीज़ के लिए। वही लू फैंग उस पर्सन की तरफ देखता है और कहता है तुम अपने सपना देखो, तुम अभी बस वेट करो और देखो कि तुम्हारे साथ क्या क्या होता है करके। उसी सेम डे हम लोगों को पर्पल मून होली लैंड का यूनिवर्स एरा दिखाया जाता है जहाँ पे एंसेस्टर बैठे हुए थे अपने थ्रोन के ऊपर। हम लोगों को पर्पल पू मास्टर देखने के लिए मिल सकता था पर्पल मून होली लैंड के अंदर। वो एंसेस्टर से बात कर रहा होता है, वो उन सारी चीज़ें बता रहा होता है जो कुछ भी अभी लो फैंग के साथ और उसके साथ हुई थी। I mean to से किस तरीके से लो फैंग ने उसे यहाँ पे कैप्चर किया है। और वो एंसेस्टर को ये भी बताता है कि अभी तक लो फैंग का उसे मारने का कोई भी इरादा नहीं करके। और डेफिनेटली पर्पल पू मास्टर के पास दूसरी बॉडी थी तो वो डेफिनेटली अगर उसकी एक बॉडी ख़त्म भी हो जाती है तो वो अपने दूसरी बॉडी के साथ आराम से ज़िंदा बच सकता था। इसी के साथ जो एंसेस्टर होता है वो कहता है कि अगर ये लू फैंग इसी तरीके से हम लोगों को प्रवोक करना चाहते हैं तो डेफिनेटली हम शांत नहीं बैठने वाले। और वो काफ़ी ज़्यादा गुस्से में एक ऑर्डर इशू करा देता है कि आज के बाद कोई भी यूनिवर्स मास्टर जो कि यूनिवर्स बोर्ड के अंदर नज़र आएगा या फिर ओरिजिनल यूनिवर्स के अंदर नज़र आएगा, पर्पल मून होली लैंड वाले उन्हें डेफिनेटली मार देंगे और ज़िंदा नहीं छोड़ेंगे किसी भी प्राइमल यूनिवर्स के बंदे को। ये ऑर्डर पास करने के बाद जो पर्पल मून होली लैंड के एंसेस्टर होते हैं वो ज़ोर ज़ोर से हंसता है और वो लो फैंग के बारे में सोचते हुए कहता है कि लो फैंग, इस वक्त तुमने मुझे सबसे पहले प्रवोक किया, तुम ही हो वो जो ने मेरे लिए काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स खड़ी की है। अभी अगर हम लोगों के बीच में दुश्मनी हो ही चुकी है तो हम काफ़ी अच्छी तरीके से दुश्मनी निभाएंगे। हमारी दुश्मनी इतनी ज़्यादा पावरफुल होगी कि पूरा का पूरा यूनिवर्स ओशन देखेगा हमारी दुश्मनी की और हमारी दुश्मनी की मिसालें दिया करेगा। और देखते हैं एट the end कौन वो पर्सन होता है जो खड़े होते हुए हंसता है। हम लोग को दो न्यूज़ेस देखने के लिए मिल सकती थी। इस वक्त लू फैंग के पास दो न्यूज़ेस आती है। जो पहली न्यूज़ थी वो वो न्यूज़ थी, वो डिटेल इन्फॉर्मेशन थी उस न्यूली प्रमोटेड यूनिवर्स मास्टर के बारे में। और जो सेकंड पीस ऑफ न्यूज़ थी वो पर्पल मून होली लैंड के वो जो न्यूली प्रमोटेड लॉ था, मतलब अभी अभी जो कि उसने धमकी दी थी कि आज से जो भी प्राइमल यूनिवर्स का बंदा दिखाएगा ये उस बंदे को देखते ही ख़त्म कर देंगे करके, ये वाली न्यूज़ थी। लेकिन इन सारी न्यूज़ से लू फैंग को घंटा भी फ़र्क नहीं पड़ा था। लेकिन जो फर्स्ट न्यूज़ थी उसके बारे में पढ़ के लू फैंग काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हो चुका था, क्योंकि वो जो नया नया पर्सन था जो कि अभी अभी प्रमोट हुआ था उसके बारे में पढ़ने के बाद लू फैंग को कुछ चीज़ें पता चलती है। वो जो बंदा था उसके पास एक विंग्स है जो कि काफ़ी ज़्यादा स्पेशल टाइप के विंग्स है और इन विंग्स के बारे में जितना लू फैंग ने पढ़ा था उस तरीके से लू फैंग को लग रहा था कि ज़रूर ये शाओ विंग्स के, ये शाओ विंग्स का लास्ट पार्ट होगा। डेफिनेटली इस पार्ट के लिए लू फैंग कहाँ कहाँ नहीं घुमा था और इस पार्ट को लू फैंग कितने सालों से ढूंढ रहा था।
और फाइनली लू फैंग के पास वो दिन आ चुका था जब लू फैंग को ये फिफ्थ पार्ट मिलने वाला था। मतलब लास्ट पार्ट नहीं था, ये फिफ्थ पार्ट था, इसके बाद एक और पार्ट है। और वही हम लोग को एक और चीज़ देखने के लिए मिलती थी प्राइमल यूनिवर्स के अंदर। जैसे ही प्राइमल चॉसिटी लीडर को पता चलता है इन दो न्यूज़ेस के बारे में, तो डेफिनेटली फर्स्ट न्यूज़ से तो प्राइमल चॉसिटी लीडर को कोई फ़र्क नहीं पड़ा था, लेकिन जो सेकंड न्यूज़ थी कि पर्पल मून होली लैंड वालों ने एक किलिंग ऑर्डर इशू करा दिया, इसके बाद वो थोड़े से चिंतित हो गए थे, जिसके बाद वो डायरेक्टली लू फैंग को समन कर लेते हैं। वही सीन शिफ्ट होता है हम लोग को प्राइमल सिटी के अंदर एक जगह दिखाई जाती, एक हॉल दिखाया जाता है जहाँ पे सारे के सारे यूनिवर्स मास्टर बैठे हुए थे। वही चार सिटी लीडर सबको देखते हुए भाषण देते हैं और हंसते हुए कहते हैं कि जैसे कि तुम सब लोगों को ऑलरेडी पता होगा, पर्पल मून होली लैंड वाले उन्होंने ऑलरेडी एक ऑर्डर इशू करा है हम ह्यूमन रेस के लिए कि हम में से अगर कोई भी ह्यूमन उनको यूनिवर्स ओशन के अंदर दिखेगा तो डेफिनेटली वो हमें मार देंगे। प्राइमल चार सिटी लीडर जोर जोर से हंसने लग जाते हैं और वो कहता है कि उनके पास पता नहीं इतने गट्स आ कहाँ से रहे, उनके पास बस दो यूनिवर्स सुप्रीम मास्टर्स है और काफ़ी सारे बंच ऑफ यूनिवर्स मास्टर्स। वो दो यूनिवर्स सुप्रीम मास्टर्स उन्होंने तो अभी तक अपने ओन मिनिएचर यूनिवर्स को भी क्रिएट नहीं किया करके, उसके बाद भी उतना ज़्यादा घमंड दिखा रहे हैं। वो हमारे होंग अलायंस के कंपैरिजन के अंदर कुछ भी नहीं है, उसके बाद भी वो हमको चैलेंज कर रहे हैं। वही बाकी सारे लोग भी अपना अपना ओपिनियन बताते हैं, जिसके बाद प्राइमल चौसी लीडर काफ़ी ज़्यादा शांति से कहता है कि जहाँ तक कि मुझे लगता है कि जो पर्पल मून होली लैंड वाले हैं वो हमसे काफ़ी ज़्यादा डरे हुए हैं और वो हमसे इतने आसानी से तो फाइट नहीं करने वाले और ना ही वो पूरे के पूरे होंग अलायंस को प्रोवोक कर सकते हैं। उन्होंने ये जितनी भी चीज़ें की है ये सारी चीज़ें वो वो ये दिखाने के लिए करना चाहते हैं कि वो लोग वीक नहीं है करके, और वो डेफिनेटली हम लोगों के सामने स्टैंड आउट कर सकते हैं। वो बस अपने आप को स्ट्रांग दिखा के अपने आप को प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं और वो फ़िलहाल हम लोगों से काफ़ी ज़्यादा डरे हुए हैं, अपने डिग्निटी को सेव करने की कोशिश कर रहे हैं। वही लू फैंग प्राइमल सिटी लीडर से ये भी कहता है कि उसे माफ़ करना कि डायरेक्टली उसने अपने ऊपर से ये सारे डिसीजन ले लिए, लेकिन उसके अंदर उसकी भी कोई गलती नहीं है। आखिर पर्पल होली लैंड वाले है ही इस लायक और उन्होंने अभी तक काफ़ी ज़्यादा प्रोवोक किया था लू फैंग को इन सारी चीज़ों को डिसीजन लेने के लिए, और डेफिनेटली वो उसी टाइम से दुश्मन बन चुके थे जब लास्ट टाइम लोगों के बीच में वो सारे इंसिडेंट और वो सारे ग्रजेस हुए थे। लू फैंग कहता है कि मुझे घंटा भी फ़र्क नहीं पड़ता, मैं पर्पल मून होली लैंड वालों से बिल्कुल भी नहीं डरता। आफ्टर ऑल उनके पास है ही क्या, वो दो यूनिवर्स सुप्रीम मास्टर जिनके खुद के मिनिएचर यूनिवर्स भी नहीं है, वो हमारा क्या उखाड़ लेंगे फ्यूचर के अंदर। डेफिनेटली हमारा जो ह्यूमन रेस है वो काफ़ी ज़्यादा ग्रो करने वाला है और वो डेफिनेटली थर्ड सबसे ज़्यादा पावरफुल होली लैंड बनने वाला है और फ्यूचर के अंदर हम डेफिनेटली उन लोगों से भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रहेंगे। इसके बाद ये मीटिंग खत्म हो जाती है और सब लोग चले जाते हैं। बस यहाँ पे हम लोग को प्राइमल चॉसिटी लीडर और लू फैंग देखने के लिए मिलता है। वही प्राइमल चॉसिटी लीडर लू फैंग की तरफ देखता है और उसे पूछता है कि तुम अभी भी परेशान हो? लू फैंग कहता है नहीं, फिलहाल तो नहीं, और वो स्माइल करते हुए प्राइमल चॉसिटी लीडर की तरफ देखता है। वही सिटी लीडर लू फैंग से कहता है कि तुमने ह्यूमैनिटी के लिए काफ़ी कुछ किया है, तुम्हारा कंट्रीब्यूशन काफ़ी ज़्यादा है पिछले फाइट के अंदर यूनाइटेड फोर्स के, और डेफिनेटली सारे के सारे यूनिवर्स मास्टर तुम्हारी काफ़ी ज़्यादा रिस्पेक्ट करते हैं अपने दिल से। तुमने पूरे की पूरे रेस को जितनी मदद की है उतनी शायद से किसी ने भी ना की हो, और तुम अगर एक तरीके से देखा जाए तो पूरी की पूरी ह्यूमैनिटी के एक लीडर हो करके, एज लॉन्ग एज तुम कोई चूतिया वाली हरकतें ना करो, जैसे कि हर तरफ अपने दुश्मन बनाना। दुश्मन बनाना काफ़ी ज़्यादा आसान होता है, लेकिन वही दोस्त बनाना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल। ऑलरेडी पूरी की पूरी यूनिवर्स ओशंस के अंदर हमारी काफ़ी ज़्यादा एनिमीज़ है। और मैं अभी बस तुमसे ये कहना चाहूँगा कि वैसे तो इन सब लोगों से हमें कोई मतलब नहीं है और ना ही ये सब लोग हमें कोई नुकसान पहुँचा सकते हैं, लेकिन फिर भी हम जितना ज़्यादा कम एनिमीज़ रखेंगे उतना ही ज़्यादा अच्छा है हमारे लिए। वही लू फैंग कुछ कुछ प्राइमल सिटी लीडर की बातों को समझ रहा था। वो जानता था कि जैसे कि वो जो थंडरस्टॉर्म स्टार रेस है वो इतनी ज़्यादा पावरफुल नहीं है, तो उनके बारे में इतना ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन जो पर्पल मून होली लैंड है वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है और डेफिनेटली इस वक्त तो जो ह्यूमंस है वो उनके सामने खड़े होने के लायक नहीं है, मतलब पूरे तरीके से खड़े होने के लायक नहीं है। उनकी पावर के सामने अभी भी ह्यूमैनिटी काफ़ी ज़्यादा वीक थी। इसी तरीके से वो लोग कुछ और बातें करते हैं। इसी के बाद फाइनली जो लू फैंग होता है उसे कुछ तो भी याद आता है और वो सिटी लीडर से बोलता है कि टीचर क्या आपने उस बंदे के बारे में सुना है, वो न्यूली प्रमोटेड यूनिवर्स मास्टर। वही सिटी लीडर कहता है क्या वो पीजिंग मास्टर? वो लू फैंग हाँ के अंदर मुंडी हिलाता है। लू फैंग प्राइमल सिटी लीडर से कहता है कि उसके विंग्स, उसके विंग्स, उसके विंग ट्रू ट्रेजर, मुझे लगता है कि वो शैवो विंग्स का पार्ट है। वही प्राइमल सिटी लीडर के आंखों के अंदर एक चमक देखने के लिए मिल सकती थी। वो उसे पूछता है क्या तुम्हें कंफर्म है? लू फैंग कहता है नहीं मुझे नहीं पता, मैंने अभी तक देखा नहीं, लेकिन जहाँ तक कि मुझे लगता है, मुझे ऐसा लगता है। क्या आपके पास और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है उन सारी चीज़ों के बारे में? तो वही प्राइमल सिटी लीडर कहता है कि फ़िलहाल तो नहीं है, लेकिन मैं जल्दी इन सब चीज़ों के बारे में इन्वेस्टिगेशन करूँगा तुम्हारे लिए और ज़्यादा से ज़्यादा उस बंदे के बारे में इन्वेस्टिगेशन करने की कोशिश करता हूँ कि उसे वो विंग्स कहाँ से मिले और वो विंग्स क्या है एक्चुअल में और उनके अंदर कितनी ज़्यादा पावर और कितना ज़्यादा पोटेंशियल है। लू फैंग प्राइमल सिटी लीडर को thank you कहता है और वही सिटी लीडर कहता है कि ये कुछ नहीं है, डेफिनेटली हम भी अपने रेस के लिए ही कर रहे हैं और ये मेरा फ़र्ज़ है। इसी के बाद लू फैंग वहाँ से चला जाता है। वही हम लोग को बाकी के यूनिवर्स पावर्स का नज़ारा दिखाया जाता है, जहाँ पे सब लोग बस लू फैंग को पागल समझ रहे थे, क्योंकि जो लू फैंग है वो सब लोगों से फाइट ले रहा था। उसने पहले वो स्टार मेकर मास्टर से फाइट लेने का पंगा ले लिया था और इसके बाद वो पर्पल मून होली लैंड वालों से भी दुश्मनी लेना चाहता था। नो मैटर लू फैंग कितना ज़्यादा पावरफुल हो, लेकिन वो इन पुराने बुड्ढों के साथ कैसे फाइट करेगा जो कि ऑलरेडी फर्स्ट इंकार्नेशन और सेकंड इंकार्नेशन एरा से बिलोंग करते थे और काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होते थे। भाई पर्पल मून होली लैंड वालों को भी एक ऑर्डर मिल चुका था एंसेस्टर के द्वारा कि जितने भी लोग हैं वो जितना ज़्यादा दूर हो सके लू फैंग से उतना ज़्यादा दूर रहे। बाकी यूनिवर्स बोर्ड से भी उन लोगों को थोड़ा सा दूर रहने के लिए कहा था, मतलब जो लोग ज़्यादा कॉन्फिडेंट नहीं थे वो लोग वापस आ जाए पर्पल मून होली लैंड के अंदर, ताकि कोई भी दूसरा यूनिवर्स मास्टर ना मारे पर्पल मून होली लैंड का।
वही जो पीजिंग मास्टर को इन सारी न्यूज़ के बारे में पता चलता है तो डेफिनेटली सोचता है कि जो उनके एंसेस्टर है वो काफ़ी ज़्यादा सोचते हैं लू फैंग के बारे में, और लू फैंग सच्ची में काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होगा, इसलिए वो इनके बारे में इतना ज़्यादा कुछ सोचता है। लेकिन वो सोचता है एंसेस्टर ने कहा है कि लू फैंग से दूर रहने के लिए, लू फैंग इस वक्त यूनिवर्स बोर्ड के अंदर है और मैं इस वक्त टिल्टेड पीक सेक्टर के अंदर, तो डेफिनेटली मुझे उस बंदे से डरने की कोई ज़रूरत नहीं है करके मैं आराम से यहाँ पे रहते हुए अपने हंट को बिगिन कर सकता हूँ। मैं सच्ची में नहीं सोच सकता था कि जो लू फैंग है वो इतना ज़्यादा लकी हो सकता है कि उसके पास इतने सारे ट्रेजर्स है। पीजिंग मास्टर इस वक्त काफ़ी ज़्यादा जेलस फील कर रहा था लू फैंग से, क्योंकि लू फैंग काफ़ी ज़्यादा कम टाइम के अंदर इतना ज़्यादा पावरफुल बन चुका था। वही पीजिंग मास्टर भी one of the most talented person था पूरी के पूरे यूनिवर्स ओशन का। वक्त पीजिंग मास्टर बस इतना ही सोच रहा होता है कि काश कि उसको भी कोई ना कोई अपॉर्चुनिटी मिल जाए टिल्टेड पीक सेक्टर के अंदर, कोई ना कोई ऐसा ट्रेजर मिल जाए जिसके थ्रू वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल बन जाए जस्ट लू फैंग की तरह। वही एक महीने का टाइम इसी तरीके से बीत जाता है। फाइनली जो प्राइमल जॉ सिटी लीडर है वो वापस से लू फैंग को समन करता है कुछ बताने के लिए, कुछ न्यू इन्फॉर्मेशन देने के लिए। वही लू फैंग डायरेक्टली वहाँ पे आता है और वही टीचर उसे कहता है कि काफ़ी सारे जो यूनिवर्स मास्टर है जो कि होंग अलायंस के, और होंग अलायंस के अंदर काफ़ी सारे यूनिवर्स मास्टर्स थे। Even thought guys Hong alliance के अंदर या फिर जो वर्चुअल यूनिवर्स थे, इन लोग जो ये इन्फॉर्मेशन निकालने वाला ग्रुप था ये काफ़ी ज़्यादा बड़ा था और इसके अंदर काफ़ी सारे रेसेस के, मतलब लगभग लगभग आप समझ लो सारे रेसेस के लोग मिले हुए थे। मतलब जनरली एक रेस के बंदे दूसरे रेसेस के साथ आ, मतलब ज़्यादा बात तो नहीं करते थे, लेकिन स्टिल इनके अंदर काफ़ी सारे ऐसे लोग होते थे जो कि एक दूसरे के साथ काफ़ी अच्छी खासी फ्रेंडशिप शेयर करते थे, तो वो डेफिनेटली अपने रेसेस के बारे में भी काफ़ी कुछ बता दिया करते थे। तो इन सब लोगों के बारे में लगभग लगभग जो सारे के सारे रेसेस है उन लोगों को एक दूसरे के बारे में हर एक चीज़ पता होती थी कि कौन से रेस के अंदर कौन सा यूनिवर्स मास्टर और वो कितना ज़्यादा पावरफुल है। मतलब एक तरीके से आप ऐसा समझ सकते हो कि हर एक रेस के अंदर कोई ना कोई एक गद्दार बैठा हुआ है, एक नहीं काफ़ी सारे गद्दार बैठे हुए हैं जो कि अपने रेसेस की इन्फॉर्मेशन इधर उधर फैलाते रहते हैं। और इवन थॉट यही सेम चीज़ ह्यूमन रेस के अंदर भी है और इसी चीज़ के वजह से जितने भी यूनिवर्स के अंदर पावर्स है उन सब लोगों को सारे रेसेस के बारे में, मतलब एक दूसरे के बारे में सारी की सारी इन्फॉर्मेशन रहती है। वही प्राइमल चार्ज सिटी लू फैंग से कहता है कि हमें जितनी इन्फॉर्मेशन मिली है उसके हिसाब से जो ट्रू विंग्स है ये पीजिंग मास्टर से पहले किसी और पर्सन के पास थे और ये ओरिजिनल यूनिवर्स के अंदर अपीयर हुए थे लगभग लगभग टेन यूनिवर्स एरा से भी पहले। पीजिंग मास्टर ने उस यूनिवर्स मास्टर को मार दिया, जिसके बाद उसने उन सारे विंग ट्रेजर को सीज कर लिया था। वही चॉ सिटी लीडर कंटिन्यू रखते हैं, वो कहते हैं कि ये जो ट्रू ट्रेजर विंग्स है इनका नाम फाइव कलर क्लाउड विंग्स है, जो कि उनके द्वारा इसको नाम दिया गया है और ये definitely one of the best top tier true treasure spiritual weapon है और ये अपनी जो स्पीड और डायरेक्शन है वो काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से चेंज कर सकते हैं। सेकेंडली इनकी जो बाइंडिंग पावर है वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है।
और वो इस वक्त पीजिंग मास्टर की औकात से ज़्यादा बाहर है और वो इस वक्त पूरी तरीके से इसकी बाइंडिंग पावर्स को यूज़ नहीं कर सकता। इवन थॉट जो पीजिंग मास्टर है उसने उसकी बाइंडिंग पावर्स की मदद से एक सुप्रीम टेक्निक भी इन्वेंट की है, फाइव कलर क्लाउड विंग्स। कहता है कि वो जो विंग्स है वो बस सुप्रीम टू ट्रेजर से थोड़े से नीचे है। वही लू फेंग इतनी सारी इन्फॉर्मेशन सुनने के बाद एक चीज़ तो उसको कंफर्म हो गई थी कि डेफिनेटली ये शिवो विंग से कोई ना कोई नाता रखता है। इवन थॉट उसके शिवो विंग्स भी सुप्रीम टू ट्रेजर से बस थोड़े से नीचे थे।
मैं सच्ची बताऊँ तो सुप्रीम टू ट्रेजर लू फेंग की शिव विंग्स के सामने कुछ भी नहीं है। मतलब शिव विंग्स एक एशियन इनहेरिटेंस है जो कि काफ़ी ज़्यादा पुराना है, ये आपको आगे जाके पता चलेगा।
सारी की सारी इन्फॉर्मेशन देने के बाद चौथ लू फेंग की तरफ देखते हैं और उसे कहता है कि देखो मैंने जितनी इन्फॉर्मेशन मिली उतनी तुम्हें बता दी, बाकी अभी तुम्हारे ऊपर है कि तुम्हें आगे जाके क्या करना है। लू फेंग स्माइल करता है और कहता है मैं डेफिनेटली इन विंग्स को सीज करूँगा जैसे ही मुझे मौका मिलेगा। वही इसी के बाद सीन शिफ्ट होता है और हम लोग को पता चलता है कि जो ग्रेट बीइंग था, मतलब जो ग्रेट थंडर स्टार मास्टर था, वो फाइनली यूनिवर्स बोर्ड के अंदर अपीयर हो गया था और उसे लगभग लगभग दो बार देखा गया था। सब लोगों को पता चलने लग गया था कि ग्रेट थंडर मास्टर फाइनली यहाँ पे आ चुका है। वही लू फेंग को भी पता चल जाता है जल्दी। वो सब लोग काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड थे ग्रेट थंडर स्टार मास्टर और मिल्की वे हॉर्डर इन दोनों के बीच की दुश्मनी को, I mean to से इन दोनों के बीच की फाइट को देखने के लिए। वहाँ पे ऑलरेडी पंद्रह से ज़्यादा यूनिवर्स मास्टर गैदर हो चुके थे इस पावरफुल फाइट को देखने के लिए। उन लोगों को डेफिनेटली पता था कि इन लोगों के बीच में ज़रूर एक तगड़ी लेवल की फाइट होने वाली है। डेफिनेटली जो लू फेंग था वो बस एक यूनिवर्स मास्टर था और वही दूसरी तरफ great thunder star master universe supreme master थे, लेकिन लू फेंग डुआंगडोंग रिवर का इनहेरिटेंस था। हम लोग को लू फेंग देखने के लिए मिलता है। जब उसे पता चलता है great thunder star master already यहाँ पे आ चुका है तो वो मन ही मन यही सोचता है कि वो ग्रेट थंडर स्टार मास्टर को इस वक्त अपनी जो उसकी दो टेक्निक्स है जो कि अभी अभी उसने क्रिएट की है स्टार टावर के थ्रू, वो अपने इन दो टेक्निक्स को टेस्ट करेगा। सबसे पहले great star thunder star master के ऊपर, और साथ ही साथ उसका जो ब्लड शेडो ब्लेड था वो भी एक टॉप टायर लेवल सेवन तक के अटैक को परफॉर्म कर सकता था डुआंग मी के साथ। और डुआंग के साथ अगर वो उसको ऐड कर दे तो वो टॉप टायर लेवल एट तक पहुंच जाता था। सॉरी गाइस, थोड़ा सा वर्डिंग आगे पीछे हो रहा है, लेकिन कुल मिला के डुआंग मी के साथ वो टॉप टायर लेवल एट तक के अटैक को प्रोड्यूस कर सकता था। और जो स्टार टावर था वो तो और भी ज़्यादा इनक्रेडिबल था। जो स्टार टावर की फिफ्थ लेवल की इंग्रेविंग्स थी उसके साथ वो ऑलरेडी लेवल एट तक के अटैक को प्रोड्यूस कर सकता था। तो उसकी डुआंग मी के साथ लेवल लू फेंग लेवल नाइन तक के अटैक को प्रोड्यूस कर सकता था। और ये एक most powerful universe supreme master का अटैक था पूरे के पूरे यूनिवर्स ओशन के अंदर। पूरे के पूरे यूनिवर्स ओशन के अंदर नाइन्टी परसेंट जितने भी यूनिवर्स सुप्रीम मास्टर थे वो बस लेवल एट तक के अटैक को प्रोड्यूस कर सकते थे। लेकिन लुओ फेंग इस वक्त बस एक यूनिवर्स मास्टर लेके था, लेकिन उसके बाद भी वो टॉप टायर लेवल नाइन तक के अटैक को प्रोड्यूस कर सकता था।
भाई जब लू फैंग इन सब चीज़ों के बारे में सोच रहा था और वो ये भी सोच रहा था कि उसके पास कितने ट्रेजर है, वो कितना ज़्यादा पावरफुल है, तभी अचानक से लू फैंग को एक न्यूज़ मिलती है। ये न्यूज़ होती है कि जो प्राइमल चौसिटी लीडर है वो अपना ब्रेक थ्रू कर चुके हैं और वो ऑलरेडी यूनिवर्स सुप्रीम मास्टर बन चुके हैं। और इस मेल को पढ़ते ही लू फैंग के आंखों के अंदर एक चमक देखने के लिए मिल सकती थी। वो काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता और वो तुरंत लू फैंग अपने टीचर को विश करने के लिए जाना चाहता था। और इसी के साथ आज का हमारा ये जो एपिसोड है ये यहीं पे ख़त्म होता है। डेफिनेटली गाइस ज़्यादा बड़ा वीडियो तो नहीं बना पाऊँगा क्योंकि मैं फ़ोन से ही रीड कर रहा हूँ और फ़ोन से ही एक्सप्लेन कर रहा हूँ, तो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होती है। लैपटॉप होता तो बात अलग होती है। और इस वक्त गाइस मेरे पास एक भी फ़ोन नहीं है और ये दोनों के दोनों फ़ोन मेरी बहनों के हैं, तो उन लोगों से फ़ोन लेना एक काफ़ी बड़ा टास्क है। और आज सिक्स के फॉलोअर्स हुए थे, इसलिए मैंने अपने बहन से बहुत ज़्यादा मुश्किल से मांग मूंग के फ़ोन लिया था। तो फ़िलहाल तो गाइस इस वक्त ज़िंदगी काफ़ी ज़्यादा ख़राब चल रही है। पहले ही काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें आती थी लाइफ के अंदर, कभी लाइट चली जाती थी, कभी कुछ कभी कुछ। और इसके बाद मेरा फ़ोन ख़राब हो गया, जिसके बाद अपनी बहन के फ़ोन से बड़ी मुश्किल से वीडियो कंटिन्यू रखे थे मैंने, लेकिन उसके बाद लैपटॉप भी ख़राब हो गया। और अभी एक फ़ोन से तो मैं कुछ भी नहीं कर सकता, मेरे को मिनिमम दो फ़ोन की रिक्वायरमेंट्स होती है, तो दो फ़ोन मिलना तो और भी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। लेकिन आज जैसे तैसे करके मैंने इस वीडियो को क्रिएट किया है, तो होप करता हूँ कि आप लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दोगे। डेफिनेटली दूसरा वीडियो मैं जल्दी से जल्दी लाने की कोशिश करूँगा, लेकिन अभी कमेंट सेक्शन के अंदर ये मत पूछना कि अभी नेक्स्ट वीडियो कब आएगा। एंड गाइज वैसे भी इस सीरीज़ की वजह से डेफिनेटली मेरे ऊपर ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा प्रेशर है और मैं जल्दी से जल्दी इस सीरीज़ को ख़त्म कर देना चाहता हूँ। एक बार ये सीरीज़ ख़त्म हो जाए उसके बाद मेरा भी सर दर्द ख़त्म हो जाएगा। इसलिए मैं जितने ज़्यादा कम वीडियोज़ में हो सके उतने ज़्यादा कम वीडियोज़ के अंदर इस चैप्टर को, मतलब इस सीरीज़ को ख़त्म करने की कोशिश कर रहा हूँ। वैसे भी इस वीडियो के अंदर भी मैंने ट्वेंटी प्लस चैप्टर्स को एक्सप्लेन किया है वन आवर के अंदर। सो इसी तरीके से कुछ पाँच छः वीडियोज़ के अंदर हम लोग इस पूरी की पूरी सीरीज़ का डी एंड कर देंगे। सो आई होप कि आप लोगों को इस वीडियो के अंदर मज़ा आया होगा और इन्जॉय किया होगा, और डेफिनेटली इन्जॉय तो किया ही होगा आप लोगों ने। सो, फिर मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड के अंदर, और once again thank you so much for six K subscribers. और कुछ नहीं, अभी क्या ही बोलूँ मैं। तो डेफिनेटली जब मुझे सुबह पता चला कि मेरे सिक्स के सब्सक्राइबर हुए तो मुझे काफ़ी ज़्यादा खुशी हुई थी, लेकिन जितनी ज़्यादा खुशी हुई थी उसी के साथ काफ़ी ज़्यादा दुख भी हुआ कि मतलब आप लोग अभी भी मुझे इतना ज़्यादा सपोर्ट कर रहे हो, लेकिन उसके बाद भी मैं आप लोगों को क्वालिटी कंटेंट प्रोवाइड नहीं कर पा रहा। लेकिन गाइस क्या ही कर सकता हूँ, अलग ही टाइप की मजबूरी चल रही है लाइफ के अंदर। एक फ़ोन की बात होती फिर भी एडजस्ट कर लेता, लेकिन घर में दो दो बहनों से दो दो phone at a same time लेना बहुत ज़्यादा मुश्किल काम है, मतलब मिलता ही नहीं है गाइस, ऐसा समझ लो। इवन थॉट मैंने सारे के सारे चैप्टर्स पहले से रीड करके रखे हुए, लेकिन स्टिल फ़ोन से रीड करके एक्सप्लेन करने में जो टाइम लगता है ना वो काफ़ी ज़्यादा लगता है। नॉर्मली लैपटॉप से ही मेरे को लगभग लगभग एक घंटे की वीडियो बनाने के लिए तीन घंटे का टाइम लगता था, और फ़ोन से बनाने लग जाता हूँ तो आराम से चार से पाँच से छः घंटे तो लग ही जाते हैं। और इतने टाइम तक मेरी बहन मेरे को फ़ोन दे, मतलब बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। आप खुद ही सोच सकते हो कि आपके अगर कोई छोटे भाई बहन होंगे तो आप उनको इतने ज़्यादा टाइम के लिए फ़ोन दोगे क्या।
चलो कोई ना गाइस, ज़्यादा वीडियो को लंबा नहीं खींचेंगे, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए bye bye. Once again thank you so much for six K followers.